नमस्कार, स्वागत है आप सभी का History 360 चैनल में। मैं RaviKulria history लेक्चर Rajasthan si। आज के इस वीडियो में मैं शुरुआत कर रहा हूं आधुनिक भारत के इतिहास की, जिसमें सबसे पहला बिंदु है यूरोपियों का भारत आगमन। जैसा कि आप सभी देख रहे थे, इन काफ़ी दिनों से मैं रिव्यू कर रहा था बुक्स के और आगे भी रिव्यू करता रहूंगा। बीच-बीच में मैंने ये सोचा कि क्यों न इतिहास पढ़ाना फिर से शुरू किया जाए। इससे पहले मैं प्राचीन भारत का इतिहास पढ़ा रहा था, जो कि आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। वीडियो प्राचीन भारत के इतिहास के नाम से 20-22 वीडियो मैंने अपलोड किए थे। अब यूरोपियों के भारत आगमन की शुरुआत की यदि बात करें तो वैसे तो किसी बुक में आप पांच चार लाइनें पढ़कर इसके बारे में जान सकते हैं, लेकिन जैसा कि चैनल का नाम है History 360, तो इसमें कुछ ज्योग्राफिकल बातें आएंगी वो भी समझेंगे मैप्स के माध्यम से, कुछ पॉलिटिक्स की बातें आएंगी वो भी समझेंगे, और जो विश्व इतिहास की बातें साथ में आएंगी वो भी समझेंगे। उसके बाद ही सारी स्थिति क्लियर होगी कि यूरोपियों का भारत में आगमन किस प्रकार से होता है। तो आपको थोड़ा सा बैक ले चलते हैं कि किस प्रकार से यूरोपियों को ये पता था कि भारत और एशिया के जो अन्य देश हैं, जैसे चीन है और ऊपर जो मंगोल साम्राज्य है, उनकी जो भव्यता है, उनकी जो, उनका जो वैभव है, वो हमेशा से उनको आकर्षित करता रहा है। इस आकर्षण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई तेरहवीं शताब्दी में जब मार्को पोलो ने एशिया की यात्रा की। तेरहवीं शताब्दी में मार्को पोलो, ये बहुत महत्वपूर्ण नाम है, आपने सुना होगा, मार्को पोलो, ये एशिया की यात्रा करता है और ये आया था वेनिस, इटली से। इटली का एक प्रसिद्ध शहर है वेनिस। आगे भी मैं चर्चा करूंगा वेनिस की और जेनोवा की। कुबलाई खान जो मंगोल शासक था, उसके दरबार में भी ये काफी समय तक रहा। जब ये वापस गया तो उसने अपना एक यात्रा वृत्तांत लिखा, the travels of Marco Polo, the travels of Marco Polo. तो इस यात्रा वृत्तांत को पढ़कर उन्हें और भी ज्यादा आश्चर्य हुआ कि पूर्व में कितनी धन संपदा है, कितना वैभवशाली है, कितने हीरे जवाहरात हैं, तो और भी ज्यादा आकर्षण इनमें हुआ। इसके अलावा भी बहुत सी परिस्थितियां थी, सभी के बारे में हम बात करेंगे। तो ये थी ट्रेवल्स ऑफ मार्को पोलो। फिर चौदह सौ तिरपन में एक महत्वपूर्ण घटना घटती है कि कुस्तुनतुनिया पर तुर्कों का अधिकार हो जाता है। चौदह सौ तिरपन, और तारीख भी यदि मैं आपको बताऊं तो 29 मई चौदह सौ तिरपन को कुस्तुनतुनिया पर तुर्कों का अधिकार हो जाता है। चौदह, ये बहुत ही महत्वपूर्ण घटना है विश्व इतिहास की एक, कि तुर्कों का कुस्तुनतुनिया पर अधिकार। इससे मैं आपको थोड़ा सा बैक ले चलता हूं। इससे पहले भारत के साथ यूरोप का जो व्यापार होता था वो कई मार्गों से होता था। एक पुस्तक में आपको दो मार्गों से मिलेगा, एक दूसरी पुस्तक है, मैं नाम नहीं लूंगा सबके, उसमें तीन मार्ग बताए गए हैं। जो भी मार्ग थे वो मैं आपको थोड़ा सा समझाने का प्रयास करता हूं कि व्यापार कहां से होता था।
इसमें पहला मार्ग है यहाँ से Pakistan, Afghanistan, Iran, Iraq, Syria, तुर्की होते हुए और यहाँ से ये अब जो इस्तांबुल है उसके रास्ते से यहाँ प्रवेश करता है ये बाल्कन प्रदेशों में। यदि आप बाल्कन और बाल्टिक प्रदेशों में कंफ्यूज हो जाते हैं तो मैं आपको थोड़ा सा समझा दूंगा बाल्कन और बाल्टिक के बारे में पहले। तो पहले रास्ते समझ लेते हैं। यहाँ से एक रास्ता गया, यानी अफगानिस्तान से यहाँ से आने से वो के लिए जो आप सभी जानते हैं वो दर्रे हैं, जैसे बोलन दर्रा है, गोमल दर्रा है या खैबर दर्रा है, कुर्रम दर्रा है। तो उन दर्रों से भारतीय उपमहाद्वीप में यहाँ पाकिस्तान और भारत में आने का मार्ग बन जाता है। तो ये हो गया। यहाँ से आपको थोड़ा सा पानी मिलेगा, जो तुर्की वाला भाग है इसको मैं आपको दिखाने की कोशिश करूंगा। अलग से मैं एक वीडियो बना के और इसमें एडिट कर दूंगा कि आपको दिख जाएगा कि ये मार्ग किस प्रकार से, उसमें आप समझेंगे। तो यहां से जाकर और ये बाल्कन प्रदेशों में जाकर और फिर पूरे यूरोप में माल की सप्लाई होती थी। फिर उसके बाद में और जो रास्ते हैं वो मैं आपको बताता हूं। यहां से होते हुए अफगानिस्तान के रास्ते यहां पर आमू दरिया एक नदी बहती है। पुराने समय में उसको कहा जाता था ऑक्सस, नीचे नाम लिख देता हूं मैं। पुराने समय में उस नदी को कहा जाता था ऑक्सस रिवर और अभी उसका नाम है आमू दरिया। बहुत महत्वपूर्ण नदी है मध्य एशिया की, आमू दरिया। तो शुरुआत होती है यहां से भारत पाकिस्तान से होते हुए अफगानिस्तान और ये तजाकिस्तान की सीमा बनाती हुई ऑक्सस रिवर और फिर तुर्कमेनिस्तान और उज्बेकिस्तान के पास होती हुई ये रिवर अरल सागर में यहां गिर जाती है। यहां से होते हुए फिर वो जाते थे कैस्पियन सागर में। कैस्पियन सागर के बाद में फिर वो जाते थे यहाँ पर काला सागर, ब्लैक सी आपको मिल जाएगा, और ब्लैक सी से फिर यहाँ बाल्कन के प्रदेशों से होते हुए पूरे यूरोप में माल की सप्लाई होती थी। अन्य रास्ते हैं, तीसरा रास्ता मैं आपको बताता हूं कि यहां से जो भारत के और पाकिस्तान के जो तटीय इलाके हैं यहां से जाते थे पर्शियन गल्फ में, और पर्शियन गल्फ से होते हुए फिर इराक, सीरिया, यहां से होते हुए भूमध्य सागर में जाया जाता था। और भूमध्य सागर से यहां पर व्यापार का एकाधिकार था इटली के व्यापारियों का। और इटली के भी दो प्रमुख शहर, वेनिस और जेनोवा। वेनिस तो आप सभी जानते हैं, Genoa, G E N O A, Genoa. एक तो जेनेवा है वो स्विट्जरलैंड में है, ये जेनोवा है जहां पर कोलंबस का जन्म हुआ था, जेनोवा इटली में। तो वेनिस और इटली यहाँ के जो व्यापारी हैं वो प्रसिद्ध थे और इन व्यापारियों ने एकाधिकार कर रखा था यहाँ के व्यापार पर। तो यहाँ से होते हुए फिर इटली के व्यापारी पूरे यूरोप में माल की सप्लाई करते थे। फिर एक रास्ता था यहाँ से, या जो भारत के दक्षिणी इलाके हैं वहां तटीय इलाके, वहां से होते हुए ये अदन के गल्फ ऑफ अदन से होते हुए फिर रेड सी, लाल सागर से होते हुए और फिर यहां से, ये भी मैं आपको मैप में अलग से दिखाऊंगा कि अब तो यहां पर क्या बन गई है, स्वेज नहर। स्वेज नहर, तब स्वेज नहर नहीं थी, तो स्वेज नहर नहीं थी तो फिर यहां से अलेक्जेंड्रिया नाम का नगर हुआ करता था इजिप्ट में, और वहां से माल की सप्लाई फिर यहीं से वही वेनिस और जेनोवा के व्यापारी यहां से माल ले जाते थे और पूरे यूरोप में सप्लाई करते थे। एक रास्ता यहां से भी था कि पाकिस्तान, ईरान, इराक, सीरिया और फिर यहां पर लेबनान या इजराइल से होते हुए भूमध्य सागर में माल लाया जाता था और यहां से फिर इटली के व्यापारी ले जाते थे और पूरे यूरोप में सप्लाई करते थे। जैसा कि मैंने अभी आपको बताया चौदह में कुस्तुनतुनिया पर तुर्कों का अधिकार हो गया। अब कुस्तुनतुनिया के यदि बारे में आपको जानकारी मैं दूं तो यहां पर मैं एक पेज क्रिएट कर लेता हूं ताकि आपको आराम से मैं सिखा सकूं। यहां देखिए, थोड़ा सा आपको पीछे रोमन साम्राज्य में ले चलता हूं मैं, थोड़ी सी विश्व इतिहास की बात हो जाए। रोमन साम्राज्य आप सभी जानते हैं कि रोमन साम्राज्य दो भागों में बट गया था। रोमन साम्राज्य दो भागों में बट गया था, एक है वेस्टर्न रोमन एम्पायर और एक है ईस्टर्न रोमन एम्पायर। एक तो है, इस तरफ आएगा पश्चिमी, पश्चिमी रोमन साम्राज्य, पश्चिमी रोमन साम्राज्य, और दूसरा है आपका पूर्वी रोमन साम्राज्य। इसको आप बेजेंटाइन साम्राज्य भी कहा जाता था, बेजेंटाइन एम्पायर। इसको यदि हम लिखना चाहें तो बेजेंटाइन भी लिख सकते हैं, इंग्लिश में ही नाम लिख देता हूं मैं, बेजेंटाइन एम्पायर, बेजेंटाइन साम्राज्य भी आप कह सकते हैं, पूर्वी रोमन साम्राज्य भी आप इसको कह सकते हैं। ये घटना है दो सौ छियासी की, जब यहां से ये दो भागों में बंट जाता है। फिर उसके बाद में साल आता है चार सौ छिहत्तर का। चार सौ छिहत्तर ईस्वी में ये जो पश्चिमी रोमन साम्राज्य है ये समाप्त हो जाता है। क्यों? क्योंकि जो जर्मन ट्राइब्स हैं, जर्मन कबीले हैं, जर्मन जनजातियों के आक्रमण के कारण ये नष्ट हो जाता है और फिर रोमन साम्राज्य के नाम पर बसता है पूर्वी रोमन साम्राज्य। इस रोमन साम्राज्य का एक महत्वपूर्ण शासक हुआ जिसका नाम था कॉन्स्टेंटाइन। कॉन्स्टेंटाइन इसने बेजेंटाइन एम्पायर या पूर्वी रोमन साम्राज्य है उसकी राजधानी बनाया कॉन्स्टेंटिनोपल को। वो शहर का नाम उसने क्या रखा, कॉन्स्ट अपने नाम के हिसाब से कॉन्स्टेंटिनोपल, कॉन्स्टेंटिनोपल। इसी को हम जानते हैं कुस्तुनतुनिया के नाम से, कुस्तुनतुनिया बहुत ही महत्वपूर्ण शहर है। यदि मैं आपको फिर से मैप में दिखाऊं कुस्तुनतुनिया का, तो यहां आप देखेंगे कि ये जो तुर्की है यहां आपको दिखाई देगा इस्तांबुल। यहां से अभी तो पुल वगैरह बने हुए हैं, लेकिन पहले पुल वगैरह नहीं होते थे और यहां से जल मिलेगा आपको। वो जल अभी आपको मैं एक वीडियो में कहीं भी बीच में एडिट करके दिखा दूंगा कि यहां बीच में बोस्फोरस जल संधि आती है। कौन सी जल संधि आती है? बोस्फोरस, बोस्फोरस जल संधि है यहां पर। तो यहां ये एक महत्वपूर्ण शहर है जो, जो तुर्की आप सभी जानते हैं ये एशिया वाला इलाका है, ये यूरोप वाला इलाका है। तो यूरोप वाले इलाके में यहाँ पर समुद्र के मुहाने पर, यहाँ बोस्फोरस जलसंधि के पास यहाँ पर आपको मिलता है कुस्तुनतुनिया, और कुस्तुनतुनिया का ही आधुनिक नाम है इस्तांबुल। तुर्की का एक बहुत ही महत्वपूर्ण और ऐतिहासिक शहर इस्तांबुल। इसके ऊपर तुर्कों का अधिकार हो जाता है चौदह सौ तिरपन में, और यदि तारीख आप याद रखें तो उनतीस मई चौदह सौ तिरपन बहुत ही महत्वपूर्ण तारीख है इतिहास की।
29 मई चौदह को कुस्तुनतुनिया पर तुर्कों का अधिकार हो जाता है। और फिर जो ये रास्ते हैं, व्यापार वाले रास्ते मैंने आपको बताए, यहाँ से जो भी व्यापारिक रास्ते थे, इन सभी व्यापारिक रास्तों पर कब्जा हो जाता है तुर्कों का। और यहाँ से फिर व्यापार करना मुश्किल हो जाता है इटली के व्यापारियों के लिए। अब समस्या कहाँ आती है? हालाँकि ऐसा नहीं है कि जो तुर्कों ने यहाँ पर अधिकार किया, ये जो सारा इलाका तुर्कों ने यहाँ पर अधिकार किया, तो वो व्यापार के खिलाफ थे। वो ये चाहते थे कि व्यापार में उनको ज्यादा लाभांश मिले, तो उन्होंने काफी सारे टैक्स लगा दिए और उन टैक्स के कारण इटली के व्यापारियों का मार्जिन कम हो गया। दूसरी बात, जो यहाँ के जो तुर्क लोग थे उन्होंने भी व्यापार करना शुरू कर दिया और व्यापार में वो भी लाभ कमाने लगे, तो इसके कारण इटली के व्यापारियों का एकाधिकार कम होने लगा। तो इसके कारण यूरोप में थोड़ी महँगाई भी बढ़ी, यूरोप के जो व्यापारी थे उनको लाभ भी कम मिला। तो इसके कारण उन्होंने सोचा कि अब समय आ गया है कि कुछ ऐसे मार्ग खोजे जाएँ जिससे इन तुर्कों से हमें छुटकारा मिल जाए, ये जो तुर्क साम्राज्य है इससे हमें छुटकारा मिल जाए। तो फिर खोज होती है ऐसे रास्तों की जिससे सीधा भारत की ओर समुद्र के माध्यम से जाया जा सके, क्योंकि ये रास्ते बंद हो गए थे। तब खोज की शुरुआत होती है। तो फिर एक वहाँ पर परिस्थितियाँ ऐसी भी बनती हैं कि यूरोप के अंदर कई नए साम्राज्य साम्राज्यों का की शुरुआत होती है, जिसमें स्पेन भी है, पुर्तगाल भी है। तो स्पेन और पुर्तगाल की यहाँ पर महत्वपूर्ण भूमिका है। स्पेन और पुर्तगाल दोनों ने बहुत सारी कोशिश की और उनमें दो महत्वपूर्ण शासकों के नाम आते हैं, एक हेनरी द नेविगेटर और एक दूसरा है John second. Henry the Navigator और जॉन सेकंड। यहां पर मैं इनको साफ कर लेता हूं, फिर आपको यहां पर लिखकर बताऊंगा। एक है Henry the Navigator, Henry the Navigator और दूसरे हैं जॉन सेकंड। इन्होंने खूब प्रयास किए कि किसी भी प्रकार से पूर्व की ओर जाकर और भारत का कोई रास्ता मिल सके समुद्र के माध्यम से, क्योंकि उनको मसालों की सबसे ज्यादा जरूरत थी। जो भारत में और जो भारत के दक्षिणी हिस्से हैं, जहां पर आपको जावा, सुमात्रा जैसे इंडोनेशिया के द्वीप हैं या जो मलेशिया है, वहां से उनको पहुंचकर और मसालों की काफी जरूरत रहती थी, क्योंकि यूरोप के इलाकों में ठंड थी और सर्दी के मौसम में उनका जो मांस है उस मांस को लंबे समय तक सुरक्षित रखने के लिए उनको मसालों की आवश्यकता थी। तो उन मसालों को प्राप्त करने के लिए उन्होंने नए-नए रास्तों को खोजने का प्रयास किया। इसके अलावा भी परिस्थितियां ऐसी भी थी कि जो मैंने आपको बताया कि वेनिस और जेनोवा के जो व्यापारियों का एकाधिकार है उसको भी यूरोप के व्यापारी भी खत्म करना चाहते थे और स्पेन और पुर्तगाल ने ऐसी कोशिश की।
फिर शुरुआत होती है चौदह में ये मार्ग बंद हो गए इनके लिए, तो फिर ये समुद्री यात्राओं की शुरुआत होती है। ये जो कुस्तुनतुनिया के बारे में मैं आपको बताऊं थोड़ा सा, क्योंकि विश्व इतिहास के माध्यम से भी इंपॉर्टेंट है। उनतीस मई चौदह सौ तिरपन को जो तुर्कों ने विजय हासिल की थी, तो उनका जो सुल्तान था उसका नाम था मेहमेद। मोहम्मद लिखा हुआ आता है लेकिन सही नाम है उसका मेहमेद सेकंड। और इसको कई बार ये भी लिख देते हैं मेहमेद, क्योंकि इसका जो तुर्की में उच्चारण है वो मेहमेद होता है, इसलिए इसको मेहमेद सेकंड कहते हैं। इसको कहते हैं मेहमद द कॉन्करर, विजेता। तो इसलिए इसके नाम के आगे कई बार आपको लिखा हुआ मिलेगा कॉन्करर, विजेता। और इसके नाम के आगे फतेह भी लिखा हुआ मिलेगा आपको, फतेह सुल्तान। तो ये बेजेंटाइन एम्पायर की यहां पर समाप्ति हो जाती है और ओटोमन एम्पायर की शुरुआत हो जाती है। तो ये नाम विशेष है, आप याद रखना, ओटोमन एम्पायर। बेजेंटाइन एम्पायर के स्थान पर अब तुर्की ओटोमन एम्पायर की स्थापना हो जाती है। ओटोमन एम्पायर आपने नाम सुना होगा कई बार इसका, या इसको आप हिंदी में कहेंगे तो उस्मानी साम्राज्य या उस्मानी सल्तनत आप इसको कह सकते हैं। ये एक ही बात है, उस्मानी सल्तनत या ओटोमन एम्पायर। तो ये इस एम्पायर की शुरुआत हो जाती है। फिर उसके बाद में जैसा कि मैंने आपको बताया कि प्रिंस हेनरी जो है द नेविगेटर, और इसके अलावा जॉन सेकंड है, उन्होंने अनेक अभियानों को अनुमति दी। तो हेनरी द नेविगेटर और जॉन सेकंड से पहले की भी आपको कुछ परिस्थितियां देखने की जरूरत है। यहां से मैं इसको क्लियर करके यहां पर आपको लिख के बताता हूं। सारी बातें समझने के बाद इतिहास पढ़ने का एक अलग ही मजा आता है। एक पोप हुआ करते थे निकोलस फाइव, निकोलस फाइव ये थे पोप, ईसाइयों के धर्मगुरु। तो पोप ने चौदह सौ बावन और चौदह सौ चौवन पचपन में दो महत्वपूर्ण पेपल बुल जारी किए। पेपल बुल कहते हैं पोप के द्वारा जारी किए गए आदेश को, किसी प्रकार का डिक्री या हुक, हुक्मनामा आप उसको कह सकते हैं, या किसी प्रकार का अनुमति पत्र है, उसको पेपल बुल कहते हैं। पी ए, ये क्या लिख दिया मैंने, P A P A L, papal bull. ये दो पेपल बुल बहुत इंपॉर्टेंट है। बाकी इनके नाम भी हैं, जैसे रोमन पोंटिफ है, लेकिन वो कोई ज्यादा महत्वपूर्ण नहीं है। दूसरा डम डाइवर्सस है, लेकिन उनको आपको किसी भी प्रकार से याद रखने की जरूरत नहीं है। ये नाम आप याद रखना, पेपल बुल जो पोप आदेश जारी करता है उसके लिए ये शब्द इस्तेमाल किया जाता है। चौदह सौ बावन में पुर्तगाली सम्राट अफोंसो फाइव था, अफोंसो फाइव, इसको अनुमति मिलती है कि जो अफ्रीका की तरफ वाले इलाके हैं उन इलाकों के व्यक्तियों को आप गुलाम बना सकते हैं, लेकिन उन व्यक्तियों को जो गैर ईसाई हैं। किनको? गैर ईसाइयों को। क्यों? जो तुर्क हैं वो अपने धर्म का प्रचार प्रसार करना चाहते थे, तो इसके काउंटर में ईसाइयों ने भी, पोप ने भी ये कोशिश की कि किसी प्रकार से ईसाइयत का प्रचार किया जाए और नए नए इलाकों में ईसाई धर्म का प्रचार प्रसार करने की जरूरत उनको महसूस हुई। तो इस हिसाब से उन्होंने चौदह सौ बावन में अनुमति दी कि जो गैर ईसाई उन इलाकों में है उनको आप गुलाम भी बना सकते हैं। फिर चौदह सौ चौवन पचपन में दूसरा पेपल बुल जो जारी किया उसमें उन्होंने अनुमति, अनुमति दी कि एक आपको एक स्थान मिलेगा, तटीय इलाका है अफ्रीका में, केप बोजाडोर। केप बोजाडोर मैं आपको फोटो में दिखाता हूं केप बोजाडोर कहां पर है। यहाँ ये केप बोजाडोर है, आपको यहाँ पर दिखाई देगा, ये केप बोजाडोर है। तो केप बोजाडोर से दक्षिण वाले जो इलाके हैं उन इलाकों में अब अनुमति मिल गई पुर्तगालियों को। चौदह सौ चौवन पचपन वाला जो पेपल बुल था उससे ये अनुमति मिल गई कि इससे दक्षिण के इलाके जो हैं या इससे और आगे के इलाके हैं, उन इलाकों को आप यदि जीतते हैं, यदि उन पर अधिकार करते हैं तो उन पर आपका ही अधिकार मान लिया जाएगा और उन पर आपका ही अधिकार मान लिया जाएगा और उसमें पोप की सहमति होगी कि जो इलाके आप खोजते हैं वो इलाके आपके हो जाएंगे, जो खोजो वो तुम्हारा। तो ये अनुमति मिल जाती है चौदह सौ चौवन पचपन से। लेकिन उनके पीछे शर्त यह थी पोप की कि जिन इलाकों में आप जाएंगे वहां पर आप ईसाई धर्म का प्रचार प्रसार करें। अब उन समुद्री यात्राओं की बात करते हैं जिनके माध्यम से पूर्व की ओर जाने का रास्ता मिला। सबसे पहला इसमें महत्वपूर्ण नाम आता है बार्थोलोमियो डियाज का। बार्थोलोमियो डियाज पुर्तगाली था और जो उस समय के पुर्तगाल के राजा थे किंग जॉन द्वितीय, किंग जॉन सेकंड, उन्होंने चौदह सौ छियासी ईस्वी में इनको हेड बनाया उस आर्मेडा का या उस दल का जो कि जाने वाला था पूर्व की ओर के रास्तों की खोज करने के लिए। आप कह सकते हैं कि भारत की तरफ की खोज करने के लिए, जो भी आगे जहां तक पहुंचा जाए आगे से आगे, क्योंकि अफ, अफ्रीका के दक्षिण तट तक भी अभी ये पहुंच नहीं पाए थे। और ये जो पहला व्यक्ति था बार्थोलोमियो डियाज, क्योंकि ये अगुवा कर रहा था, उसका हेड था दल का, इसलिए इसी का नाम आता है। तो चौदह सौ छियासी में इसको नियुक्त किया गया। चौदह सौ सत्तासी में, हालांकि कई बार चौदह सौ अट्ठासी डेट मिलती है लेकिन ये ज्यादा एक्सेप्टेबल है। चौदह सौ सतासी ईस्वी में ये वहां से निकला तीन जहाजों के साथ में। कहां से? लिस्बन, पुर्तगाल से। पुर्तगाल से ये रवाना हुए तीन जहाजों के साथ में। जनवरी चौदह सौ अट्ठासी की बात है। जनवरी चौदह सौ अट्ठासी में ये अफ्रीका के दक्षिण में पहुंच रहे हैं और वहां से अचानक वहां पर तूफान आता है। उन तूफानों को समझने के लिए मैं आपको मैप दिखाता हूं। जैसे एक चित्र है, पहले मैं इनकी यात्रा के संबंध में आपको थोड़ा सा दिखा देता हूं। ये मैंने लिया है अब की बार, ये जो आपका गूगल अर्थ वाला होता है उससे फोटो लिया गया है ग्लोब का, जिससे आपको काफी आसानी होगी समझने में। यहाँ पर ये आपको दिख रहे हैं, ये है स्पेन और पुर्तगाल। यहाँ से आपको इसका जो ये जो बाईं तरफ वाला हिस्सा है ये तो है पुर्तगाल और ये स्पेन है। तो यहाँ से बार्थोलोम्यू डियाज की यात्रा शुरू होती है। जैसे ही वो अफ्रीका के दक्षिण में पहुंचते हैं, तो ये जो अफ्रीका के दक्षिण वाला हिस्सा है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इसको समझने के लिए इसका जूम करके एक दूसरी पिक्चर हम लेते हैं जिससे हम समझ पाएंगे। ये पिक्चर, ये अफ्रीका का दक्षिणी हिस्सा मैंने यहाँ पर लिया है। इस अफ्रीका के दक्षिणी हिस्से को समझिए। यहां पर आकर दो जलधाराएं यहां पर अटलांटिक महासागर की ओर से एक गर्म जलधारा आती है और हिंद महासागर की ओर से एक ठंडी जलधारा आती है, और उन जलधाराओं के नाम है अगुलहास और या अगुलस भी बोल सकते हैं आप उसको, हिंदी में अगुलहास लिखा हुआ मिलता है। और जो दूसरी जलधारा है ये ठंडी जलधारा है जिसको बेंगुएला जलधारा या बेंगुएला करंट बोलते हैं। इन दोनों जलधाराओं के मिलने के कारण यहाँ पर बहुत सारे तूफान आते हैं और उन तूफानों में फंसकर इनका जो जहाज है वो समुद्र में एक तरह से आप कह सकते हैं कि खो गया। समुद्र में एक, एक महीने भटकने के बाद इनको जमीन दिखाई दी। वहां पर ये वो बहुत परेशान हो गए थे क्रू के मेंबर सारे, और बड़ी मुश्किल से उनको जमीन दिखाई दी। अब इसको मैं जूम करके आपको दिखाता हूं। केप ऑफ गुड होप जिसको आप बोलते हैं वो ये इलाका है यहाँ पर। इसको मैं आप, मैं लिख देता हूं, इसको आप बोलते हैं Cape of Good Hope, Cape of Good Hope इसको बोला जाता है। और इसी को बोला जाता है केप ऑफ स्टॉर्म, बोला जाता था केप ऑफ स्टॉर्म। ये क्यों बोले जाते हैं? यहां पर चूंकि समुद्री जो तूफान है उनके कारण उनका जहाज खो गया और वो यहां नहीं उतर के आगे उतरते हैं। आगे एक स्थान है, उस स्थान का नाम है मोसल बे। उसके लिए मैं आपको एक और चित्र दिखा देता हूं ताकि आप और अच्छे से समझ पाए। सारी बातें हैं समझने की, समझ गए तो मतलब बिल्कुल ठीक। यहां मोसल बे, ये आपको यहां पर दिखाई देगा केप ऑफ गुड होप, और यहां पर ये मोसल बे है, यहां पर पहुंच जाते हैं वो। और यहां से आगे सिर्फ एक इलाका है पोर्ट अल्फ्रेड का, वहां तक वो जाते हैं पोर्ट अल्फ्रेड तक, और वहां से वापस लौट जाते हैं, भारत की ओर ये नहीं जाते। तो इस चित्र को मैं हटा देता हूं, ये आप समझ गए, ये केप ऑफ गुड होप है। अब ये केप ऑफ गुड होप कई बार आता है कि वो दक्षिणतम है, जो दक्षिण अफ्रीका या अफ्रीका का दक्षिणतम छोर है, लेकिन वो दक्षिणतम छोर नहीं है। दक्षिणतम छोर है वो यहां पर है, ये केप अगुलहास जो है ये दक्षिणतम छोर है। ये अभी आप जो पहले वाला मैप आपको मैं दिखा रहा था उसमें यदि आप इसको देखेंगे तो आप समझ जाएंगे। इसको मैं थोड़ा सा और जूम करके दिखाता हूं। ये जो इलाका है ये तो आपका है केप ऑफ गुड होप, और यहां पर आपको जो दक्षिणतम है वो ये है, इसका नाम है केप अगुलहास। इसका मैं नाम लिख देता हूं यहां पर, ये है केप अगुलहास। केप का मतलब आप जानते हैं, हिंदी में इनको कहते हैं अंतरीप। क्या बोलते हैं? केप का मतलब होता है अंतरीप, कोई भूमि का नुकीला हिस्सा, ऊंचा हिस्सा जो समुद्र में आगे तक निकला हुआ हो, जैसे ये निकले हुए हैं समुद्र में हिस्से आपको यहां पर दिखाई दे जाएंगे, ये हिस्से हैं, ये केप है, इनको बोला जाता है केप। चाहे वो समुद्र में निकला हो या नदी में निकला हो उसको केप बोला जाता है। तो इसलिए यहाँ पर केप केप नाम ज्यादा आ रहा है। तो कहीं पर भी आपको आ जाए कि अफ्रीका का दक्षिणतम हिस्सा कौन सा है तो आप क्या बताएंगे? Cape Agulhas. Cape of Good Hope दक्षिणतम नहीं है, आप देख सकते हैं केप ऑफ गुड होप तो यहां पर है, और इससे देखो कितना नीचे है यहाँ पर ये।
ये केप अगुलहस है, ये दक्षिणतम हिस्सा है। तो वो केप ऑफ गुड होप न पहुंचकर वो पहुंच जाते हैं, जैसा कि मैंने अभी आपको पिछले मैप के अंदर भी दिखाया था कि मोसल बे पहुंच जाते हैं। कहां पर पहुंचते हैं वो? मोसल बे में पहुंच जाते हैं, यहां पहुंचते हैं। तो केप ऑफ गुड होप और केप ऑफ स्टॉर्म वाला मामला क्यों है? क्योंकि यहां पर वो समुद्री तूफानों में फंस जाते हैं इस इलाके में, इसलिए उन्होंने इसको कहा, ये जो केप ऑफ स्टॉर्म उन्होंने इसको कहा, क्यों कहा? क्योंकि वहां पर वो समुद्री तूफानों में उलझ गए थे, इसके कारण उसने इसको केप ऑफ स्टॉर्म कहा। और इसको कब देखा? वापसी आते समय, जो वापस उनकी यात्रा थी पुर्तगाल जाने की, उस दौरान उन्होंने देखा केप ऑफ स्टॉर्म को, इसका नाम दिया उन्होंने केप ऑफ स्टॉर्म। अब केप ऑफ गुड होप नाम कम दिया जाता है। ये कई बार आपको बुक्स में मिलेगा कि वास्को डिगामा ने जब भारत की यात्रा की उसके बाद में इसको केप ऑफ गुड होप कहा, लेकिन केप ऑफ गुड होप उससे पहले कहा गया। जब बार्थोलोमियो डियाज और उसका कारवां वापस गया पुर्तगाल में, तो पुर्तगाल का जो सम्राट था उस समय का, मैंने आपको बताया जॉन सेकंड, तो जॉन सेकंड ने इसको बताया कि एक बहुत ही अच्छी बात है कि एक हमें उम्मीद मिली है, एक रास्ता मिला है पूर्व की ओर जाने का, तो इसलिए उन्होंने इसको केप ऑफ स्टॉर्म न कहकर इसका नाम बताया केप ऑफ गुड होप, या इसके बाद में इसको कहा जाने लगा केप ऑफ गुड होप। हालांकि बिल्कुल स्पष्ट तो कहीं पर भी नहीं है, लेकिन ऐसा माना जाता है कि जब बार्थोलोम्यू डियाज वहां पर वापस गया, उन्होंने बताया कि हम अफ्रीका के दक्षिणतम छोर तक जाके आए हैं, तो उन्होंने कहा कि ये एक उम्मीद की किरण है, इसलिए उन्होंने इसको केप ऑफ गुड होप कहा। अब हिंदी में इसके नाम है तो केप ऑफ स्टॉर्म है, इसको तो कहा जाता है तूफानी अंतरीप। केप ऑफ स्टॉर्म है, जैसे मैंने बताया अभी आपको अंतरीप बोला जाता है, तो इसको तूफानी अंतरीप या तूफान अंतरीप आप कह सकते हैं। और केप ऑफ गुड होप है, अब इसका ये जो नाम चलता है इसको आप आशा अंतरीप बोलते हैं, आशा अंतरीप। तो ये मेरा मोटिव ये था कि आपको इस प्रकार से यदि मैं इसमें दिखाऊं तो आप समझ पाएंगे कि ये जो दक्षिणतम छोर वाला जो बिंदु है या जो केप ऑफ गुड होप वाली स्थिति है वो किस प्रकार से आप इसको समझ सकते हैं। इसके अलावा भी मैंने आपको देखो कुछ पॉइंट्स बताए थे कि जो तुर्की वाला इलाका है वो मैंने आपको बताया था कि बीच में से वहां पर पानी है। इस प्रकार से मैंने स्वेज नहर के बारे में बताया था, तो वो दोनों चीजें आप एक बार बीच में देख लीजिए कि जैसे मैं ये फाइंड माई में आपको दिखाता हूं कि ये यहां पर आपको देखिए स्वेज नहर दिख जाएगी। ये जो यहां पर आपको दिख रहा है, यहां पर पहले जमीन थी और उसके कारण ये रास्ता समुद्र से समुद्र में नहीं मिलता था। अब यहां पर ये बन गई है स्वेज नहर, आपको दिखाई दे रहा होगा चित्र के अंदर, और नजदीक से दिखा देता हूं, ये स्वेज नहर बन गई है। थोड़ा सा मैं आपको इसको टेढ़ा करके दिखा देता हूं, ये यहां पर अब बन गई है स्वेज नहर। ये देखिए यहां पर पहले, इसलिए ये भूमध्य सागर है और लाल सागर है वो आपस में जुड़े हुए नहीं थे। इसके अलावा मैंने आपको बताया था तुर्की वाला रीजन, क्योंकि अब रात का समय है तो जो इलाके रात हो गए हैं वहां पर इस प्रकार से रोशनी दिखाई देती है। ये तुर्की वाला दिखाता हूं आपको, ये तुर्की वाले हिस्से हैं दो, इसमें आपको बीच में दिखाएगा, देखिए बीच में स्थान है, ये समुद्र है। तो ये भी आपस में जुड़े हुए नहीं है। हालांकि अब इसमें कुछ पुल बने हुए आपको दिखाई दे जाएंगे, जैसे ये पुल बना हुआ है, एक नीचे की तरफ भी बना हुआ है, लेकिन ये इलाका है, ये बोस्फोरस जल संधि है, इसको बोस्फोरस जल संधि कहा जाता है। ये जो बीच में आपको दरार दिख रही है पानी वाली, इसको बोस्फोरस जल संधि कहा जाता है। इसी के बाईं तरफ मैंने आपको इस्तांबुल, कुस्तुनतुनिया नाम कह दीजिए या उसको कॉन्स्टेंटिनोपल कह दीजिए, वो इलाका इसके जो बाईं तरफ वाला यूरोप वाला हिस्सा है वहां पर है। तो ये इस प्रकार से तुर्की दो भागों में बटा हुआ है। तो इस प्रकार से आप मैप को देखने का प्रयास करेंगे तो आपको काफी अच्छे से समझ में आएगा। अब बार्थोलोम्यो डियाज के बाद में दूसरा महत्वपूर्ण नाम आता है Christopher Columbus का। Christopher Columbus आप सभी जानते हैं कि जिसने अमेरिका की खोज की, जो निकला था भारत की खोज पर, लेकिन उसने अमेरिका की खोज की। Christopher Columbus चौदह सौ बानवे में जिसने अमेरिका की खोज की, उसके बारे में हम थोड़ा सा जान लेते हैं। वो भारत की ओर चला था और अमेरिका पहुंच गया, ऐसा कैसे हो गया? तो Christopher Columbus के जन्म के बारे में तो आपको बता दूं कि इसका जन्म हुआ है जेनोवा इटली में। कुछ बातें हैं जो कई बार काम आ जाती हैं चौदह सौ इक्यावन में। और ये जो यात्रा इसने की थी वो स्पेन से की थी, और स्पेन के जो राज राजशाही का जो संरक्षण है उससे प्राप्त करके और उनकी सहायता से इसने ये यात्रा की थी। तो ये यात्रा पर निकला था अपनी तीन अगस्त चौदह सौ बानवे को स्पेन से चला ये। तीन अगस्त चौदह सौ बानवे को तीन शिप्स लेकर स्पेन से चला, नीना, पिंटा और सेंटा मारिया। नीना, पिंटा और सेंटा मारिया, तीन जहाजों के साथ ये चला। अब ये ऐसा कैसे हुआ कि इसने भारत की बजाय अमेरिका को खोज लिया? इसका कोई तो कारण होगा। जैसे मैं यहां पर आपको मैप दिखाता हूं, ये मैप तो ठीक नहीं है, मैं आपको पूरा जो वर्ल्ड का मैप है वो दिखा देता हूं यहां से, इससे पता चलेगा। इसमें आप देखेंगे कि जैसे यहां से ये स्पेन है, आपको चित्र में दिखाऊंगा, यहां से स्पेन है और यहां से रास्ता खोजने का जो कार्यक्रम है वो कहां तक चलता था, यहां तक अफ्रीका के केप ऑफ गुड होप से होते हुए और फिर यहाँ केप ऑफ गुड होप से सारे सारे होते हुए यहाँ से भारत जाने का रास्ता खोजने का प्रयास था। लेकिन वास्को, ये जो कोलंबस है, इन्होंने ये कहा कि यदि पश्चिम की ओर से जाया जाए, क्योंकि इनको अमेरिका वगैरह का पता नहीं था कि पश्चिम की तरफ से यदि जाया जाए तो भारत जल्दी पहुंचा जा सकेगा। उसने परिधि का गलत अंदाजा लगा लिया, उसको ये पता नहीं था कि पश्चिम की ओर से, क्योंकि दुनिया गोल है और उस तरफ से आप घूमकर जाएंगे तो परिधि में यदि हिसाब लगाएंगे तो वो ज्यादा लंबा पड़ता है। लेकिन उसने बात मानी नहीं और उसने कई किताबें पढ़ रखी थी और उनके माध्यम से उसने बताया कि यदि ये तो गलत तरीका है कि हम यहाँ पूरा अफ्रीका पार करके और उसके नीचे से जाएं, इससे अच्छा है हम पश्चिम की तरफ से जाएं, घूमकर जाएंगे तो भारत हमें जल्दी पहुंच जाएंगे। आप ग्लोब के माध्यम से सोच के देखिए, नक्शा तो फ्लैट है, टू डायमेंशनल में समझ में नहीं आता, थ्री डायमेंशन में समझ में आता है।
तो वो चला गया भाई, यहाँ से निकलकर उसने यात्रा की शुरुआत की और वो यहाँ बहामास के पास आ गया। यहाँ जो कैरिबियाई द्वीप समूह है, मध्य अमेरिका में आप कह सकते हैं या उत्तरी अमेरिका के हिस्से में से, तो यहाँ पर वो पहुँच जाता है। यहाँ पर वो द्वीप दर द्वीप भटकता रहा। वो वैभव और वो जो सोना चांदी भारत के बारे में जो उसने सुना था और वो उस प्रकार के मसाले उनकी खोज में द्वीप दर द्वीप भटकता रहा, तब उसे पता चला कि ये तो वो इलाका नहीं है जिस पर हम आना चाहते थे। इसीलिए जो, जो अमेरिका वगैरह के जो मूल निवासी हैं उनको रेड इंडियंस कहा जाता था, क्योंकि इसने जाकर उसको इंडियंस इंडिया समझ लिया था, लेकिन बाद में उसने पता चला कि वो गलत जगह चला गया है। तो ये इस कारण है, वो कहा जाता है कि क्रिस्टोफर कोलंबस भारत की खोज में निकला था, लेकिन उसने खोज लिया अमेरिका को। फिर यहाँ से अमेरिका के जो मूल निवासी हैं उनके बुरे दिनों की शुरुआत भी हो गई, क्योंकि यूरोपियों ने फिर कोशिश की इनको यहाँ पर काम, क्योंकि ये भोले वाले लोग थे, इनको ज़्यादा, इनके पास न ज़्यादा हथियार थे, न यूरोपियों की तरह ये उन्नत थे। तो यहाँ से अफ्रीका से गुलाम लाए जाते थे, उन गुलामों से यहाँ काम करवाया जाता था। यहाँ के मूल निवासियों को एकदम छोटी-छोटी बस्तियों में सिकुड़ सिकुड़ दिया गया। यहाँ के इलाकों पर यूरोपियों ने कब्जा कर लिया। तो एक व्यापार का एक त्रिकोण बनता है, वो फिर कभी बताऊँगा मैं कि यहाँ से अफ्रीका से, थोड़ा बता देता हूँ, अफ्रीका से गुलाम लिए, यहाँ से टोबैको की या जो शुगर है यानी गन्ने की और तंबाकू की खेती वगैरह खूब करवाई फ्री में, जमीन यहाँ पर है ही, मूल निवासियों से छीन ली और उस चीज़ों को यहाँ पर यूरोप में लाकर बेच दिया। तो ये व्यापार का एक त्रिकोण बन जाता है इस प्रकार से, ये त्रिकोणीय व्यापार कहा जाता है, त्रिभुज जैसा बन जाता है व्यापार का। यहाँ से गुलाम ले जाओ, यहाँ से अफ्रीका से गुलाम ले जाओ, फ्री पड़ेंगे आपको, सिर्फ खाना थोड़ा बहुत खिलाना पड़ता है, कुछ पैसा नहीं देना। यहाँ पर लैंड आपके पास फ्री में है, क्योंकि यहाँ के मूल निवासियों को आप आसानी से थोड़े से हथियारों से भी कब्जा सकते हैं। और फिर उसके बाद में यूरोप में उन सामानों को ले जाकर बेचो। तो ये त्रिकोणीय व्यापार यहाँ पर हुआ करता था। तो ये थोड़ी कोलंबस की बात कि किस प्रकार से गलती से उसने अमेरिका को खोज लिया। अब अगला जो महत्वपूर्ण नाम आता है वो आप सभी जानते हैं, वास्को दी गामा का, जिसने भारत की खोज की। तो वास्को डी गामा अपने चार जहाजों के साथ में भारत की यात्रा की ओर चल निकलता है और मई चौदह सौ अट्ठानवे में ये कालीकट पहुँच जाता है। केरल में कालीकट के तट पर पहुँच जाता है। कालीकट का आजकल नाम है वो कोझिकोड है, अब कालीकट नाम नहीं है उसका, कोझिकोड नाम है उसका। मैं लिख देता हूँ ताकि आपको परेशानी नहीं हो। तो वो चार जहाज लेकर वहाँ से निकले। उनके जो बेड़ा था, जहाजी बेड़ा, उसमें चार जहाज थे और वो कौन से जहाज में था, उस जहाज का नाम भी कई बार पूछ लिया जाता है, वो था साओ गैब्रियल में।
साओ गैब्रियल, इस जहाज में वास्को डी गामा था। तो वो उन चार जहाजों के साथ वहां पर आया और उसकी जो यात्रा का जो विवरण है वो इस प्रकार से है कि जैसे मैं आपको चित्र दिखा देता हूं, थोड़ा सा चित्र के माध्यम से थोड़ा आसान हो जाता है समझाना। ये जैसे विश्व का नक्शा है और इस विश्व के नक्शे में आप देखेंगे तो यहाँ से आप सभी जानते हैं ये स्पेन और पुर्तगाल है। तो पुर्तगाल से वो अपनी यात्रा की शुरुआत करता है और यहाँ Cape of Good Hope Africa से का जो निचला हिस्सा है वहाँ पर, वहाँ से होते हुए यहाँ पर एक गुजराती पथ प्रदर्शक उसको मिल जाता है, एक व्यापारी अब्दुल मजीद, उसके माध्यम से वो भारत के यहाँ पर पश्चिमी तट पर पहुंचता है। तो इस पश्चिमी तट पर केरल के कालीकट नामक स्थान पर वो उतरता है। यहाँ का राजा, तो वहां के राजाओं की उपाधि हुआ करती थी जमोरिन। वहां के राजाओं की उपाधि, जैसे आपने बार बार नाम सुना भी होगा, जमोरिन। राजा का नाम नहीं है, वहां के राजाओं की उपाधि हुआ करती थी जमोरिन। जमोरिन ने उसका स्वागत किया। स्वागत क्यों किया कि यहाँ पर जो व्यापार होता था उस पर अरब के व्यापारियों का एकाधिकार था, वही सारा व्यापार यहाँ से माध्यम से करते थे। तो उस एकाधिकार के कारण जमोरिन को भी ये लगता था कि एक से ज्यादा जगह के लोग यदि व्यापार करेंगे तो ज्यादा फायदा होगा, जिसकी मोनोपोली हो जाती है, एकाधिकार हो जाता है, फिर वो मनमर्जी करते हैं और ज्यादा मुनाफा कमाते थे। तो उन्होंने सोचा कि अच्छी बात है, एक दूसरे व्यापारी यदि यहाँ पर आकर व्यापार करते हैं तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो शुरुआत में उन्होंने उसका स्वागत किया। जब वो वापस निकला यहाँ से लेकर और वापस जब वो पुर्तगाल आया तो कहा जाता है कि उसको जो जहाज में जमोरिन ने उसको जो काली मिर्च और जो जड़ी बूटियां दी उसको बेचकर जितनी उसकी यात्रा का खर्चा हुआ था उसका साठ गुना उसने कमाया। जितनी उसकी यात्रा का खर्चा था उसका साठ गुना उसको मिला, जो काली मिर्च और जो जड़ी बूटियां वगैरह वो लेकर भारत से आया था, जो जमोरिन ने उसको प्रदान की थी। Sixty time the cost of his voyage, यानी उसकी जो यात्रा का खर्च था उसका साठ गुना उसको मिला। तो ये थी यात्रा वास्को डी गामा की। उसके बाद में भी वास्को डी गामा दो बार और आया भारत में। वास्को डी गामा का ये प्रश्न आ जाए कि वास्को डी गामा भारत कितनी बार आया था, तो आप कहेंगे वास्को डी गामा भारत में तीन बार आया था। एक बार तो आप सभी जानते हैं चौदह सौ अट्ठानवे में, मई चौदह सौ अट्ठानवे में। उसके बाद में वास्को डी गामा आता है पंद्रह सौ ईस्वी में। उसके बाद में तीसरी बार वास्को डी पंद्रह सौ नहीं सॉरी पंद्रह सौ दो ईस्वी में, और उसके बाद में वास्को डी गामा आता है पंद्रह सौ चौबीस में, और उसके आने के कुछ ही समय बाद उसकी कोचीन में मृत्यु हो जाती है। कोचीन में वास्को डी गामा की मृत्यु हो जाती है पंद्रह सौ चौबीस में। तो वास्को डी गामा तीन बार भारत आया था। तो चौदह सौ अट्ठानवे में आ जाता है वास्को डी गामा। उसके बाद में पंद्रह सौ ईस्वी में आता है Pedro Alvares Cabral. Pedro Alvares कैब्रेल ये आता है। और इस दौरान उसका संघर्ष भी होता है अरब व्यापारियों के साथ में, और वो जमोरिन से भी कहता है कि व्यापार का एकाधिकार हमें दे दीजिए, अरबों को यहाँ से निकालिए। इस प्रकार की उनमें कुछ होती है। जमोरिन उससे नाराज भी हो जाता है, तो वो जमोरिन के साथ लड़ने की कोशिश करता है। उससे पहले उसका अरबों से भी झगड़ा हो जाता है और करीबन 50-60 पुर्तगाली मारे जाते हैं। फिर कैब्रेल ने अरबी जहाजी बेड़े को नष्ट कर दिया था। वास्को डिगामा का जन्म पुर्तगाल के शहर साइंस में हुआ था, यह मैं लिख देता हूं। और ये गुजराती व्यापारी था एक अब्दुल मजीद, उसकी सहायता से ये भारत पहुंचा था। तो जुलाई चौदह सौ सत्तानवे में इसने अपनी यात्रा की शुरुआत की और चार जहाजों को लेकर पुर्तगाल से वास्को डिगामा रवाना हुआ। वह स्वयं जिस जहाज में बैठा था उस जहाज का नाम था साओ गैब्रियल, और अन्य जो जहाज थे उसके बेड़े में चार, उनमें से एक का नाम था साओ राफेल, दूसरा था बेरियो और तीसरा एक जहाज जिसका नाम नहीं पता चला, उसको भंडारण के लिए इस्तेमाल किया जाता था, यानी खाने पीने की और अन्य सामग्री उसमें रखी हुई थी। मैंने सारी बातें इसलिए लिखी हैं कि पूरी बातें अगर मैं लिखने लग जाऊंगा तो वीडियो बहुत ही लंबा हो जाएगा और बोर्ड लेकर पढ़ाने वाली व्यवस्था अभी मेरे पास है नहीं, इसलिए मेरे को इसी प्रकार से वीडियो बनाना पड़ता है। मई चौदह सौ अट्ठानवे में, डेट मैंने यहां पर इसलिए नहीं लिखी कि डेट इसमें कभी कई बार सत्रह मई मिलती है और कई बार बीस मई मिलती है और वो कंफर्म नहीं है, इसलिए मैंने मई सिर्फ मई लिखा है। मई चौदह सौ अट्ठानवे में वास्को डिगामा कालीकट के कप कडावू, जिसको कप्पड़ कहा जाता है केरल में, उस बंदरगाह पर उतरा और कालीकट का अब नाम कोझिकोड कर दिया गया है। तो जिस तो भी नए नाम है और पुराने नाम है, दोनों मैं आपको साथ साथ बताता चलूंगा। वहां के हिंदू शासक जमोरिन ने उसका स्वागत किया। जमोरिन यहां पर राजा का नाम नहीं है, वहां के राजाओं की पैतृक उपाधि है, तो आपको राजा बदल भी जाएगा तो भी आपको नाम जमोरिन ही मिलेगा। लेकिन अरब व्यापारियों ने उसके साथ वैमनस्य का रवैया अपनाया। जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि किस प्रकार से अरबों का इस व्यापार पर आधिपत्य था और उनको लगा कि पुर्तगाली यहां पर आए हैं तो निश्चित रूप से हमारे व्यापार में नुकसान हो सकता है, इसलिए उन्होंने एक शत्रुता की दृष्टि से उसको उनको देखा पुर्तगालियों को। जब वास्को डिगामा वापस गया तो जमोरिन ने उसे मसाले व जड़ी बूटियां ले जाने की अनुमति दी अपने जहाज में, और जिनको बेचकर जितनी यात्रा का उनका खर्चा आया था उसका साठ गुना लाभ उनको मिला, काफी ज्यादा उनको फायदा हुआ। अब एक बात बहुत महत्वपूर्ण है जो पुस्तकों में आपको नहीं मिलती कि जब पंद्रह सौ अट्ठानवे में सबसे पहले वास्को डी गामा भारत आया था, उस समय पुर्तगाल का शासक था मैनुअल फर्स्ट, या इसको आप इमैनुअल फर्स्ट कह सकते हैं, क्योंकि इनके नाम के उच्चारण में भिन्नता है, इसलिए मैनुअल और इमैनुअल दोनों नाम इसके मिलते हैं। पंद्रह सौ दो में, इसके पहले जो आएंगे उनकी मैं बात आगे करूंगा, पंद्रह सौ दो में वास्को डी गामा दूसरी बार भारत आता है। उस समय भी जो शासक हैं पुर्तगाल के वो इमैनुअल फर्स्ट हैं। तीसरी बार वास्को डी गामा भारत आता है पंद्रह सौ चौबीस में, उस समय शासक बदल जाते हैं और उस समय पुर्तगाल के शासक हैं जॉन तृतीय। उन्होंने इसको वायसराय बनाकर भेजा और पंद्रह सौ चौबीस में ही कोचीन में इनकी मृत्यु हो जाती है। तो वास्को डी गामा तीन बार कुल भारत आया और उस काल के दौरान पुर्तगाल में शासक कौन कौन थे वो आपको ध्यान में रखना है। और पंद्रह सौ चौबीस में कोचीन में वास्को डी गामा की मृत्यु हो गई।
यहां एक मैंने राउंड में इसलिए लिख रखा है कि महत्वपूर्ण बात है कि पुर्तगाली सबसे पहले भारत में आए चौदह में और सबसे अंत में गए 1961 में। यूरोपियों में सबसे पहले और सबसे बाद, सबसे पहले आने वाले और सबसे बाद में जाने वाले पुर्तगाली ही थे। तो यहां आपको ये जो कालीकट का नाम है, ये जो बंदरगाह का नाम है, ये इस प्रकार की बातें निश्चित रूप से याद रखनी है। फिर उसके बाद में दूसरा जो बेड़ा भेजा गया उसका नेतृत्व करता था पेड्रो एल्वारेज कैब्राल। तो 1500 ईस्वी में दूसरे पुर्तगाली अभियान का नेतृत्व करता कैब्राल था। अरब व्यापारियों के साथ उसका बहुत जोरदार संघर्ष हुआ और काफी लड़ाई हुई। पहले उसके पुर्तगाली नागरिकों को, उसके जो क्रू मेंबर्स थे उसका काफी नुकसान हुआ, लेकिन उसके बाद में उसने अरब व्यापारियों के जहाजों को नष्ट कर दिया और काफी अरबी उसमें मारे भी गए। उसने कोचीन और कैलिकट के शासकों की शत्रुता का लाभ उठाया। कोचीन का अब नाम कोच्चि है और कैलिकट का जैसे मैंने बताया कोझिकोड नाम अब हो चुका है। तो उन दोनों प्रदेशों के शासकों में आपस में शत्रुता थी, इसका फायदा पुर्तगालियों ने उठाया और कोचीन और कैनानूर के शासकों के साथ सौहार्दपूर्ण संबंध स्थापित किए। कैनानूर का अब नाम आपको कन्नूर मिलेगा। तो ये एक बार शुरू शुरू में मैं नाम बता देता हूं, बाद में आप मैं पुराना लूं या नया लूं आप समझ जाएंगे। 1500 ईस्वी में उसने कालीकट में पहली पुर्तगाली फैक्ट्री की स्थापना की। यहां पर आपको बहुत सारी पुस्तकों में गलत देखने को मिलेगा, जैसे किसी भी पुस्तक को मैं नाम नहीं लूंगा यहां पर बार बार लेखकों और पुस्तकों के, ऐसा ठीक नहीं लगता। तो आप जो भी पुस्तक है उसमें ठीक कर लीजिएगा, अधिकांश पुस्तकों में आपको गलत मिलेगा। तो कालीकट में पहली पुर्तगाली फैक्ट्री की स्थापना की। आपको क्या मिलेगा पुस्तकों में कि पहली फैक्ट्री आपको कोचीन में मिलेगी, दूसरी कैनानूर में दिखाई देती है। लेकिन ये फैक्ट्रियां पहली बन चुकी थी और इन फैक्ट्रियों में दुर्ग का निर्माण या इनका फोर्टिफिकेशन जो है, यानी इनके चारों ओर जो चार दीवारी है और इसको जो सुरक्षा करने के लिए जो दीवार वगैरह है वो बाद में बनाई गई, एक दुर्ग का रूप इनको बाद में दिया गया। लेकिन ये सही आपको जानकारी मैं दे रहा हूं कि पहली पुर्तगाली फैक्ट्री कालीकट में 1500 में, दूसरी फैक्ट्री है वो भारत में उन्होंने लगाई कोचीन में, जिसका नाम अब कोची हो चुका है, और थर्ड फैक्ट्री उन्होंने लगाई क्विलोन में। ये भी आपको, इसका भी मैं नाम आपको पुराना नाम है ये क्विलोन, और अब इसका नाम कोल्लम हो चुका है, तो ये मैं बता देता हूं एक ही बार में, कोल्लम। तो ये तीन शुरुआती फैक्ट्रियां हैं जो इन्होंने भारत में लगाई। और पहला पुर्तगाली दुर्ग यदि कहें जो फोर्टिफिकेशन किया उन्होंने अपनी जो फैक्ट्री थी उसका, तो वो कोचीन का किया 1503 में। तो यदि आपको दुर्ग पूछा जाता है पहला तो आप 1503 में कोचीन बताएंगे, और दूसरा दुर्ग यदि आप पुर्तगालियों का बताएंगे तो वो कैनानूर यानी कन्नूर में बताएंगे, जो 1505 में उन्होंने बनाया। अब इसके बाद में आगे बढ़ते हैं कुछ ऐसे शब्दों के बारे में जानकारी जो परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। फितौरिया। फितौरिया ऐसे व्यापारिक स्थल या अड्डे होते थे जहां से नौसैनिक बेड़ों को सहायता प्रदान की जाती थी। तो पुर्तगालियों का यह टारगेट था कि एशिया के जितने भी महत्वपूर्ण इस प्रकार के अड्डे हैं उन पर कब्जा कर लिया जाए।
कार्टेज और काफिला व्यवस्था, ये दो महत्वपूर्ण नाम आते हैं, कार्टेज एंड काफिला सिस्टम। ये क्या सिस्टम है? कार्टेज सिस्टम क्या था कि वो भारतीयों से पैसा प्राप्त करने का एक तरीका था, उनका जरिया था। इस व्यवस्था के अंतर्गत वो करते थे कि भारतीय जहाजों को गोवा के पुर्तगाली वायसराय से लाइसेंस लेना पड़ता था या पास लेना पड़ता था। वो पास लेने के बाद ही वो समुद्री यात्रा पर व्यापार के लिए निकल सकते थे, अन्यथा पुर्तगाली उनके जहाजों को पकड़ लेते थे और कभी-कभी उनके जहाजों को डुबा भी दिया करते थे। काफिला व्यवस्था में सिस्टम यह था कि एक निश्चित राशि उनसे से ले ली जाती थी जहाजों से, जो अन्य जहाज थे भारत के, उनसे एक निश्चित राशि लेने के बाद में पुर्तगाली है वो समुद्र में उन जहाजों की सुरक्षा का दायित्व अपने ऊपर ले लेते थे कि यदि किसी प्रकार के समुद्री डाकुओं से उनको खतरा होगा तो उनकी सुरक्षा वो करेंगे, और पुर्तगालियों का जहाजी बेड़ा उनके साथ चला करता था उन जहाजों की सुरक्षा के लिए। तो इसको काफिला व्यवस्था कहा जाता है। इसके बाद में कुछ शब्द मैं आपको बताता हूं, जैसे आपको कई पुस्तकों में क्या है गलत मिलता है कि जो पुर्तगाली कंपनी थी, कंपनी थी उसका नाम एस्तादो दा इंडिया था। नहीं, वो कंपनी का नाम नहीं है। एस्तादो दा इंडिया, यदि आप इसको ट्रांसलेट करेंगे पोर्तुगीज से इंग्लिश में तो आपको शब्द मिलेगा स्टेट ऑफ इंडिया, यानी पुर्तगालियों का भारत में जो साम्राज्य है उसके लिए शब्द इस्तेमाल किया गया है एस्तादो दा इंडिया, यानी पुर्तगालियों के भारतीय साम्राज्य, ये जो सामुद्रिक साम्राज्य उनका है भारत में, उसके लिए एस्तादो दा इंडिया शब्द इस्तेमाल किया जाता है, वो कंपनी, कंपनी का नाम नहीं है। दूसरा शब्द आपको इस प्रकार का मिलता है कासा दा इंडिया, इसका ट्रांसलेशन होगा इंडिया हाउस। पुर्तगाली राज्य द्वारा संचालित वाणिज्यिक संगठन जो यहां पर व्यापार करता था या जो सारी गतिविधियां भारत में चलाता था, तो इंग्लिश में इसको कहेंगे the Portuguese state own commercial organisation. क्या नाम था उस ऑर्गेनाइजेशन का? कासा दा इंडिया। अब पुर्तगाली ईस्ट इंडिया कंपनी की यदि बात करें तो उसका नाम क्या था? यह बहुत बाद में 1628 में स्थापित हुई, जब उन्हें फ्रेंच से और ब्रिटिशर्स से बहुत ज्यादा प्रतिस्पर्धा करनी पड़ी, तो अब एक कंपनी का निर्माण किया गया। उस कंपनी को पुर्तगाली में तो कहते हैं कंपानिया दे कॉमर्शिया दे इंडिया या कंपानिया दे इंडिया ओरिएंटल, या इसको आप इंग्लिश में कह सकते हैं पोर्तुगीज ईस्ट इंडिया कंपनी। सारी ही ईस्ट इंडिया कंपनी थी, Portuguese East India Company, French East India Company, British East India Company. तो किंग फिलिप थर्ड के टाइम की बात है ये, और एक प्रकार से शेयर बाजार में उस कंपनी को स्थापित कर दिया गया और कोई भी उसके शेयर ले सकता था, और सबसे ज्यादा शेयर है वो किंग फिलिप थर्ड के ही थे उसमें, यानी जो सम्राट था उसके शेयर थे। तो इस कंपनी की स्थापना 1628 में की गई, लेकिन ये सफल नहीं हुई और 1633 में इसको बंद कर दिया गया। तो राजा है वो इसमें सबसे बड़ा स्टेक होल्डर था। तो ये कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण शब्द हैं जो अपने आप में परीक्षा की दृष्टि से भी उपयोगी हैं और छात्रों में भ्रम भी पैदा करते हैं, क्योंकि इनका सही मतलब कहीं बताया नहीं जाता। फिर इसके बाद में पुर्तगालियों के गवर्नर्स की बात करते हैं। पहला पुर्तगाली गवर्नर है, गवर्नर है फ्रांसिस्को डे अल्मेडा। 1505 से 1509 तक का इसका कार्यकाल है। यहां एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात, आपके दिमाग की खिड़कियां हैं वो खुली रहनी चाहिए हमेशा। अल्मेडा को पंद्रह, 1505 में 3 वर्ष के लिए भारत का गवर्नर नियुक्त किया गया। अब आप इस डेट को दोबारा देखिए, 1505 से 1509, ये तो 4 साल का समय हो गया। तो 3 वर्ष के लिए भारत का गवर्नर नियुक्त किया गया था और पहला ही गवर्नर 4 साल कैसे रह गया, इसके पीछे एक बहुत बड़ा राज है जो मैं अभी आपको बताऊंगा।
अल्मेडा को सरकार की ओर से स्पष्ट निर्देश था कि वह भारत में ऐसे दुर्ग बनाए जिनका उद्देश्य सुरक्षा न होकर हिंद महासागर में व्यापार पर नियंत्रण स्थापित करना हो, यानी व्यापार को प्राथमिकता देना। वैसे उनके उद्देश्यों की बात करें तो उनके दो उद्देश्य हैं पुर्तगालियों के, एक तो व्यापार करना और दूसरा ईसाई धर्म का प्रचार प्रसार करना। तो ये फ्रांसिस्को डी अल्मेडा को स्पष्ट निर्देश था कि आपको इस प्रकार के दुर्ग बनाने हैं, व्यापारिक कोठियां बनानी है कि हिंद महासागर में व्यापार पर पूरा नियंत्रण पुर्तगालियों का स्थापित हो सके। उसने कन्नूर में, जिसको कैनानूर बोलते थे उस समय, फोर्ट सेंट एंजेलो नामक एक दुर्ग का निर्माण करवाया और इसके अलावा उसने एंजेडिवा और किलवा में भी दुर्ग बनवाए। अब ये एंजेडिवा और किलवा क्या है? एंजेडिवा आपको गोवा में मिलेगा। एंजेडिवा गोवा का एक द्वीप आप कह सकते हैं, टापू। और एंजेडिवा के बाद में बारे में महत्वपूर्ण बात बताऊं तो 1506 में पुर्तगालियों ने एंजेडिवा पर कब्जा कर लिया था, ऑक्यूपाई कर लिया था इसको। और उन्नीस सौ इकसठ में जब पुर्तगाली भारत छोड़कर गए तो गोवा को छोड़ने के 48 घंटे के बाद में उन्होंने एंजेडिवा से, मतलब वो निकले, उससे अधिकार छोड़ा था। तो 1506 में इस पर अधिकार किया था और 1961 में जब पुर्तगाली भारत से निकले थे तो उसके 48 घंटे के बाद में वो एंजेडिवा से चले गए थे। अब इसके बाद में आती है blue water policy. Blue water policy क्या है देखिए, अल्मेडा स्थल स्थानों की अपेक्षा समुद्री शक्ति के विस्तार की इच्छा रखता था। उसका मानना था कि समुद्र पर प्रभुत्व बनाए रखकर ही भारत पर अधिकार रखा जा सकता है, यानी उसकी समुद्र के प्रति नीति इस प्रकार की थी कि हमारा कब्जा समुद्र पर, हमारी ताकत सर्वश्रेष्ठ होनी चाहिए। उसकी इस यथार्थ नीति को ही नीले पानी की नीति यानी ब्लू वाटर पॉलिसी कहा जाता है। कभी-कभी पुस्तकों में इसको शांत जल की नीति भी लिखा जाता है। फिर इसके बाद में बात करते हैं इजिप्ट, तुर्की और गुजरात के संयुक्त बेड़े के साथ अल्मेडा का संघर्ष और गवर्नर अल्बुकर्क की कैद और अल्मेडा का बदला। यहां पर वो 1504 से 9 वाली जो आपको 5 से 9 वाली जो डेट है 4 साल का, उसका भी मतलब मैं आपको बता दूंगा कि 4 साल कैसे हो गए। क्योंकि समुद्र में पुर्तगालियों की शक्ति बढ़ती जा रही थी और एक प्रकार से हिंद महासागर में वो अपना आधिपत्य स्थापित कर रहे थे, तो इसको भांपते हुए मिस्र के सुल्तान ने एक जहाजी बेड़ा तैयार करके और पुर्तगालियों से लड़ाई करने के लिए भेजा। मिला यानी गुजरात के शासक ने जो जहाज भेजे मिस्र के सुल्तान की सहायता के लिए, वो भी उनसे जा मिले समुद्र में। तुर्की का शासक भी इस अभियान में साथ में था, उन्होंने भी सहायता भेजी। इसके अलावा भारत में कालीकट, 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 बीजापुर और अहमदनगर के शासकों ने भी सहायता भेजी, क्योंकि वो सभी पुर्तगालियों से परेशान थे। 1508 ईस्वी में, यहां देखिए महत्वपूर्ण लड़ाइयां होंगी। 1508 ईस्वी में दाभोल और चोल की लड़ाई में अल्मेडा असफल हुआ, यानी अल्मेडा को हार मिली और चोल की लड़ाई में उसका बेटा मारा गया। अल्मेडा के बेटे की चोल की लड़ाई में, द बैटल ऑफ चोल में उसका बेटा मर गया।
1508 में ही अल्फांसो डी अल्बुकर्क जो दूसरा गवर्नर है उसको नियुक्त कर दिया गया। भारत का गवर्नर जो पुर्तगाली गवर्नर होगा भारत में, उसकी नियुक्ति कर दी गई। लेकिन अल्मेडा है वो अपने बेटे की मौत का बदला और अपनी हार का बदला लेना चाहता था और उसको पता था कि यदि अल्बुकर्क गवर्नर बन गया तो शक्तियां उसके हाथ में आ जाएंगी, तो इसलिए अपने बेटे की मौत का बदला लेने के लिए उसने अल्बुकर्क को पद नहीं सौंपा और उसको कैद कर लिया और खुद गवर्नर बना रहा। और 1509 में दीव की लड़ाई में, बैटल ऑफ दीव में उसने संयुक्त बेड़े को पराजित कर दिया, यानी जो मिस्र, तुर्की और गुजरात का संयुक्त बेड़ा था उसको उसने हरा दिया। और उसके बाद में 1509 में जब पुर्तगाल से एक और जहाजी बेड़ा आया, बड़ा जहाजी बेड़ा, तो उसके बाद में ही उसने अल्बुकर्क को पद सौंपा। तो इसलिए वो चौथा साल हो गया। बनाया तो तीन ही साल के लिए था, लेकिन चौथा साल इसलिए होगा क्योंकि 1508 में उसने अल्बुकर्क को अपना पद नहीं सौंपा, क्योंकि उसे 1508 में हुई हार का बदला लेना था, अपने बेटे की मौत का बदला लेना था। तो ये महत्वपूर्ण बातें हैं कुछ। फिर इसके बाद में दूसरे गवर्नर की बात करते हैं, अफोंसो डी अल्बुकर्क। इसको अल्फांसो भी बोलते हैं और अफोंसो भी बोलते हैं। वैसे आप सही शब्द का ढूंढेंगे तो आपको स्पेलिंग यही मिलेगी, अफोंसो, अफोंसो डी अल्बुकर्क। 1509 से 15, ये छह साल के लिए हो गया। अब इसके दो दो कार्यकाल हैं या एक ही कार्यकाल है, इसके बारे में कहीं पर भी जानकारी नहीं मिली। मैंने घंटों प्रयास किया लेकिन मुझे कहीं नहीं मिला। भारत में पुर्तगाली शक्ति की नींव डालने वाला अल्बुकर्क ही था, या आप कह सकते हैं कि भारत में पुर्तगाली शक्ति की स्थापना करने वाला या पुर्तगाली पुर्तगालियों का वास्तविक संस्थापक कौन था, तो आप किसका नाम लेंगे, अफोंसो डी अल्बुकर्क। उसने कोचीन को अपना हेडक्वार्टर बनाया। वह पहले आ चुका था एक बार 1503 में, स्क्वाड्रन कमांडर के रूप में 1503 में भारत आ गया था, लेकिन 1504 में वह वापस चला गया था और फिर 1508 में उसको गवर्नर बनाकर गवर्नर बनाया गया था। जब उसे अल्मेडा ने पद नहीं सौंपा था तो 1509 में जाकर गवर्नर बना। उसने 1503 में जब वो भारत आया था तो उसने कोचीन में पहले पुर्तगाली दुर्ग का निर्माण करवाया था। यह बहुत ही महत्वपूर्ण बात है। कोचीन में पहला पुर्तगाली दुर्ग का निर्माण किसने करवाया? अल्फोंसो डी अल्बुकर्क ने, लेकिन वो उस समय गवर्नर नहीं था। यह बात आपको ध्यान में रखनी है। 1510 में उसने बीजापुर के सुल्तान यूसुफ आदिल शाह के नियंत्रण वाले गोवा पर अधिकार कर लिया। यह एक महत्वपूर्ण प्रश्न बनता है। प्रश्न है कि गोवा पर पुर्तगालियों का अधिकार कब हुआ, तो आप बताएंगे 1510 ईस्वी में गोवा पर पुर्तगालियों का अधिकार हुआ। कुछ समय बाद पुर्तगालियों को वहां से आदिल शाह ने खदेड़ दिया, लेकिन कुछ माह पश्चात ही पुर्तगालियों ने वापस उस पर अधिकार कर लिया था। साथ ही उन्होंने गोवा के पास की भूमि राजापुर और दाभोल की बीजापुरी बंदरगाहों पर अधिकार कर लिया, यानी गोवा के समीप की जो भूमि थी उस पर भी उन्होंने अधिकार कर लिया और राजापुर और दाभोल। यहां एक बात अलग है कि जो राजापुर है इसको आप कई पुस्तकों में तो विवरण मिलता ही नहीं, नहीं इसको राजौरी लिखा गया है। अब राजौरी मेरे को महाराष्ट्र में मैंने सर्च किया तो कहीं पर भी नहीं मिला। हालांकि दाभोल है D A B H O L, या इसको पुर्तगाली और ब्रिटिश है वो दाबुल कहा करते थे, दाबुल। ये महाराष्ट्र के रत्नागिरी डिस्ट्रिक्ट में है।
रत्नागिरी में। और राजापुर मैंने सर्च किया, वो भी है रत्नागिरी में। तो मेरे ख्याल से देखिए ये राजापुर ही होना चाहिए जो रत्नागिरी डिस्ट्रिक्ट वाला है। राजौरी शायद मेरे हिसाब से वहां कोई भी नहीं है, हो सकता है मैं गलत हो सकता हूं, लेकिन मुझे राजौरी स्थान वहां पर कोई मिला नहीं। फिर उन्होंने दो महत्वपूर्ण जगहों पर अधिकार किए, हालांकि वो दोनों ही भारत में नहीं है। मलक्का या इसको मेलाका बोल सकते हैं आप, मलेशिया में, इस पर 1511 में अधिकार किया, तो ये एक महत्वपूर्ण प्रश्न है। और फिर उसके बाद में होर्मुज में अधिकार किया उन्होंने 1515 ईस्वी में। ये ईरान का इलाका है वैसे, और फारस की खाड़ी में आपको दिख जाएगा एक छोटा सा टापू। तो होर्मुज, वैसे होर्मुज स्ट्रेट भी आपको वहां पर दिखाई दे जाएगी, आप मैप देखेंगे वर्ल्ड का, उसमें आपको दिखाई दे जाएगी। तो 1511 में मलक्का पर अधिकार और 1515 में होर्मुज पर पुर्तगालियों ने अधिकार कर लिया। अल्बुकर्क ने गुजरात के शासक से कुछ मांग की थी। क्या मांग की थी? दीव और बेसिन में दुर्ग बनाने की अनुमति, खंबात के व्यापारियों का माल खंबात के अलावा किसी अन्य बंदरगाह पर न भेजने और किसी तुर्की ओटोमन व्यापारी को अपने राज्य में आने की अनुमति न देने की मांग की। तुर्की या ओटोमन कह सकते हैं आप, इसमें बीच में स्लैश लगा देंगे। ओटोमन साम्राज्य है वो जो तुर्की वाला ही है। चौदह सौ तिरपन में तुर्कों ने अधिकार कर लिया था, कुस्तुनतुनिया को एक प्रकार से हरा दिया था उन्होंने। चौदह सौ तिरपन में जो बेजेंटाइन साम्राज्य की, पूर्वी रोमन साम्राज्य की राजधानी थी, उसको उन्होंने जीत लिया था। उसके बाद में उसको ओटोमन साम्राज्य कहा जाता था। तो ओटोमन, किसी भी ओटोमन व्यापारी को अपने राज्य में न आने की मांग उन्होंने की थी। तो ये तीन मांग उन्होंने गुजरात के शासक से की थी। अब दो महत्वपूर्ण बातें अल्फांसो डी अल्बुकर्क के कार्यकाल में हुई। उन्होंने हिंदू महिलाओं के साथ विवाह की नीति अपनाई। ये प्रश्न अक्सर पूछा जाता है कि किस पुर्तगाली गवर्नर ने हिंदू महिलाओं से विवाह की नीति अपनाई, तो आपका आंसर होगा अफोंसो डी अल्बुकर्क ने। और इसके अलावा अल्बुकर्क ने गोवा में सती प्रथा पर रोक लगाई थी। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण बातें हैं, इसलिए मैंने इनको अलग से मेंशन किया है। अब आगे बढ़ते हैं अगले गवर्नर पर, नूनो द कुन्हा, पंद्रह सौ उनतीस से अड़तीस। देखिए कहां आ गए हैं हम, पंद्रह सौ नौ से पंद्रह और पंद्रह के बाद में पंद्रह से उनतीस तक यहां समय खाली है, क्योंकि कोई महत्वपूर्ण बात यहां पर घटित नहीं हुई। हालांकि गवर्नर तो तब भी बने हैं, लेकिन उन गवर्नरों का जिक्र करना ज्यादा जरूरी नहीं होता, इसलिए पुस्तकों में नहीं दिया जाता। मैं आपको एक दो नाम बता देता हूं। जैसे अल्बुकर्क के बाद लोपोसोरेस गवर्नर बना, जिसके साथ अल्बुकर्क के संबंध है वो काफी अच्छे नहीं थे। उसके पश्चात के गवर्नर्स में यदि हम बात करें तो वास्को डिगामा का नाम आता है, जिसका मैंने आपको बताया था कि 1524 में तीसरी बार वो भारत आया था गवर्नर या वायसराय बनकर, और वहीं कोचीन में उसकी मृत्यु हो गई थी। उसके बाद में महत्वपूर्ण गवर्नर का नाम आता है नूनो द कुन्हा, या इसको पुस्तकों में नीनो द कुन्हा भी लिखा जाता है। सबसे पहला काम उसने क्या किया कि 1530 में उसने गवर्नर कार्यालय को कोचीन से गोवा में स्थानांतरित कर दिया और इस प्रकार से गोवा औपचारिक रूप से पुर्तगालियों की भारत में राजधानी बन गई। उसके बाद में डिकुन्हा ने सेंथोमे, मद्रास में और हुगली बंगाल में पुर्तगाली बस्तियों की स्थापना कर ली। 1534 और 35 में उन्होंने बेसिन और दीव पर अधिकार कर लिया। यह डेट आपको याद रखनी है, 1534 में बेसिन और 1535 में उन्होंने दीव पर अधिकार कर लिया। किस प्रकार से अधिकार किया वो स्टोरी आपको मैं बता देता हूं।
पुर्तगालियों ने मुगल बादशाह हुमायूं व गुजरात के शासक बहादुर शाह की वैमनस्यता का लाभ उठाया। यानी गुजरात के शासक को हुमायूं से खतरा था, हुमायूं ने गुजरात पर आक्रमण किया और इस डर की वजह से ही उसने बेसिन है वो सौंप दिया था। अब बेसिन है वो उसके बारे में यदि मैं आपको बताऊं तो अब इसका नाम बेसिन नहीं है, वसई बोला जाता है महाराष्ट्र में वसई। और इंग्लिश में यदि मैं इसका नाम बताऊं तो पहले स्पेलिंग ये थी, इसलिए कई बार आपको गूगल वगैरह में सर्च करने में दिक्कत होती है, बेसिन या बसीन भी बोलते हैं इसको, आजकल वसई नाम है इसका और ये महाराष्ट्र में है। तो 1534 में बेसिन और 1535 में दीव पर अधिकार कर लिया। और बेसिन किसने सौंपा था? गुजरात के शासक ने सोचा था, सौंपा था, क्योंकि उसको खतरा था हुमायूं से और वो पुर्तगालियों की सहायता प्राप्त करना चाहता था। इसके अलावा दीव के मुद्दे पर भी उनमें आपस में समझौता हो गया। लेकिन 1536 में हुमायूं के वापस लौटने के बाद पुर्तगालियों और बहादुर शाह के बीच में, यानी गुजरात के शासक के बीच में संबंध फिर से कड़वे हो गए। इस मामले में फिर विवाद बढ़ता गया और फिर एक शहर में एक दीवार खड़ी करने के मुद्दे पर मामला बिगड़ गया और एक झड़प में बहादुर शाह मारा गया। कई पुस्तकों में आपको विवरण मिलता है कि वो उसको एक पुर्तगाली जहाज पर बुलाया गया, वहां उसको मार दिया गया या समुद्र में फेंक दिया गया। इस प्रकार की कई सारी बातें आती हैं जो उतनी ज्यादा महत्वपूर्ण नहीं है। अब इस दौरान तुर्की की भूमिका किस प्रकार से है? तुर्की ने कई बार पुर्तगालियों को हराने का प्रयास किया। पंद्रह में लाल सागर से पुर्तगालियों को खदेड़ने के लिए सुलेमान रईस के नेतृत्व में एक बेड़ा भेजा गया। बहादुर शाह यानी गुजरात के शासक ने इस बेड़े का स्वागत किया और दो तुर्क अधिकारियों को भारतीय नाम देकर सूरत और दीव का हाकिम नियुक्त कर दिया। इसमें से एक का नाम रूमी खान था, जो बाद में एक प्रसिद्ध तोपची के रूप में जिसने अपना नाम कमाया। 1531 में पुर्तगालियों के दमन और दीव पर आक्रमण को रूमी खान ने असफल कर दिया। जब स्थानीय अधिकारियों की सहायता से पुर्तगालियों ने दमन और दीव पर आक्रमण करके विजित करने का प्रयास किया तो रूमी खान ने उनको पराजित कर दिया। गुजरात और तुर्की का गठबंधन और मजबूत होता उससे पहले ही मुगलों की चुनौती का सामना करना पड़ा, हुमायूं की चुनौती का बहादुर शाह को सामना करना पड़ा। 1536 में भी सुलेमान पाशा के नेतृत्व में तुर्की से एक और नौसैनिक बेड़ा भेजा, बेड़ा भेजा गया। उन्होंने 1538 में दीव को घेर लिया, लेकिन ऐसा कहा जाता है कि तुर्कों को कहीं से समाचार मिल गया कि पुर्तगाल की ओर से एक बड़ा काफिला आने वाला है, बड़ा जहाजी बेड़ा आने वाला है सहायता के रूप में, तो इसलिए वो दो महीने की घेराबंदी के बाद में वहां से जो घेराबंदी है दीव की छोड़कर वो वापस चले गए। उसके बाद में भी कई आक्रमण उन्होंने किए जिनका वर्णन मैं अगले वीडियो में करूंगा, या जो अन्य जो उनके जो संबंध है, यूरोपीय कंपनियां और भी आने लगी थी इस दौरान, तो उनके साथ किस प्रकार के संबंध थे, व्यापार वो किस प्रकार से करते थे, भुगतान किस प्रकार से करते थे, उस प्रकार की सारी बातें हैं वो मैं अगले वीडियो में आपको बताऊंगा। यहाँ एक महत्वपूर्ण बात और रह जाती है कि नीनो द कुन्हा के बाद में गवर्नर कौन बना, कौन बना, तो उसका नाम है गार्सिया दे नोरोन्ना। ये आप नाम देख सकते हैं, हो सकता है कई बार ऐसे प्रश्न पूछ लिए जाते हैं, क्योंकि पुस्तकों में इसका विवरण नहीं है तो मैंने इसका एक का नाम शामिल कर लिया। हालांकि सब गवर्नर्स का नाम तो शामिल नहीं किया जा सकता और ना ही इतने इंपॉर्टेंट है, न इतने याद रहते हैं।
अब बात करते हैं पुर्तगालियों के मुगल बादशाहों के साथ संबंधों की। जैसा कि आप सभी जानते हैं, मैं विस्तार से पढ़ाने में विश्वास रखता हूं, लेकिन जल्दी जल्दी बताता हूं कि आपका समय ज़्यादा जाया न हो। यदि आपको समझ में नहीं आए तो आप दोबारा भी वीडियो देख सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर व्यक्तियों को जल्दी समझ में आ जाएगा। मुगल शासन की शुरुआत होती है 1526 में और पुर्तगालियों का आगमन होता है चौदह में। लगभग एक ही समय की घटनाएं हो गई है। अब मुगल इतने शक्तिशाली होते हुए भी पुर्तगालियों को क्यों नहीं हटा पाए? सबसे महत्वपूर्ण बात है नौसेना। पुर्तगालियों की नौसेना शक्तिशाली थी और मुगलों ने शक्तिशाली नौसेना के निर्माण पर ध्यान नहीं दिया, नहीं उनकी समुद्री व्यापार में ज़्यादा रुचि थी। और तो और अकबर द्वारा पुर्तगालियों से निःशुल्क कार्टेज प्राप्त कर उन्होंने एक तरीके से पुर्तगालियों का नियंत्रण स्वीकार कर लिया समुद्र पर। निःशुल्क कार्टेज का मतलब ये था कि साल में एक बार मुगल जहाज निःशुल्क लाल सागर से होते हुए यात्रा कर सकते थे। अब इसमें निश्चित रूप से पुर्तगालियों का अपर हैंड हो गया, यानी आपको कोई कहे कि यहाँ से आप साल में एक बार या पांच बार फ्री में जा सकते हैं, इसका मतलब सामने वाला मजबूत है। नहीं तो आप, यदि आप मजबूत होंगे तो आप कहेंगे कि आप रोकने वाले कौन होते हैं, मैं खुद अपनी मर्जी से जाऊंगा, पांच बार जाऊंगा कि पचास बार जाऊंगा। तो ये एक, एक प्रकार से अप्रत्यक्ष नियंत्रण अकबर ने स्वीकार कर लिया। अब अकबर के जो दरबार में जेसुइट मिशन आए, उससे पहले की बात करते हुए ईसाइयों के साथ उसके संबंधों की बात करते हैं। पंद्रह सौ बहत्तर में अकबर पहली बार यूरोपीय ईसाई पादरियों से मिला। कब? जब उसने कैम्बे गुजरात का दौरा किया। उस समय पुर्तगाली गवर्नर था एंटोनियो डे नोरोना। अकबर के दरबार में तीन जेसुइट मिशन आए, जिसके बारे में आपको पुस्तकों में वर्णन मिलता है। ए एल श्रीवास्तव और परीक्षा वाणी में आपको पंद्रह सौ अठहत्तर मिलेगा पहला, और स्पेक्ट्रम में और एच एस वर्मा में आपको, सॉरी, स्पेक्ट्रम और एच एस वर्मा में आपको अठहत्तर मिलेगा, और परीक्षा वाणी में और जो ए एल श्रीवास्तव वाली बुक है उसमें पंद्रह सौ अस्सी मिलेगा। मैं इसके पीछे की कहानी बताता हूँ। पंद्रह सौ अठहत्तर में एक पादरी से चर्चा हुई थी अकबर की, लेकिन वो अकबर के सवालों का ठीक तरीके से जवाब नहीं दे पाया। तो अकबर ने गोवा में पत्र भेजकर पुर्तगालियों के पास कि मुझे दो ऐसे पादरी विद्वान भेजिए जो मेरे सवालों का जवाब दे सकें। तो इसलिए अठहत्तर और अस्सी दोनों बातें हमें मिलती हैं। तो जेसुइट मिशन हम अस्सी में मानेंगे। पंद्रह सौ उन्यासी में, सितंबर पंद्रह सौ उन्यासी में पुर्तगालियों को पत्र लिखकर अकबर ने दो विद्वान पादरी भेजने का निवेदन किया और 28 फरवरी 1580 को दो विद्वान पादरी फतेहपुर सीकरी पहुंच गए। उनका नाम था रोडोल्फो एक्वाविवा और एंटोनियो मोन्सरेट। ये दोनों वहां पर पहुंचे। पंद्रह सौ तिरासी में वो अकबर के दरबार से वापस लौटे। दूसरा मिशन 1590 में आया और बानवे में वापस चला गया, और तीसरा मिशन पंद्रह सौ पचानवे में आया। जेसुइट मिशन यानी ईसाई धर्म के पादरी आए। अब इससे संबंधित दो महत्वपूर्ण बातें हैं जो आपको एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से याद रखनी है कि 1542 में प्रसिद्ध संत फ्रांसिस जेवियर पुर्तगाली गवर्नर मोर्टिम अफोंसो दे डिसूजा के साथ भारत आया। मोर्टिम, इसको मोर्टिन लिखा हुआ था लेकिन सही नाम मोर्टिन है, मोर्टिन अफोंसो डिसूजा। 1560 में गोवा में ईसाई धर्म न्यायालय इंस्टीट्यूशन ऑफ इनएक्विजिशन की स्थापना पुर्तगालियों के द्वारा की गई।
अब जहांगीर के साथ संबंध। जहांगीर के साथ पुर्तगालियों के संबंधों में उतार चढ़ाव आता रहा। सबसे पहले जब अकबर के समय जो जेसुइट मिशन आए थे, उनके साथ भी जहांगीर ने चर्चाएँ की थी और उसका ईसाई धर्म की तरफ थोड़ा सा झुकाव था। लेकिन मुसलमान जो उलेमा थे उनको शांत करने के लिए बादशाह बनने के बाद शुरुआत में उसने जेसुइट पादरियों की उपेक्षा की, लेकिन धीरे धीरे ये एक अस्थायी अलगाव था जो दूर हो गया और 1606 में फिर से उसने जेसुइट मिशंस को यानी ईसाई पादरियों को समर्थन देना शुरू कर दिया। लाहौर में एक विशाल चर्च और पादरी आवास को साथ बनाए रखने की अनुमति दी गई। 1608 में आगरा में 20 दीक्षा स्थान बपतिस्मा आयोजित किए गए। बैप्टिज्म यानी ईसाई धर्म में दीक्षित करने वाले जो कार्यक्रम है वो आयोजित किए गए। गलियों और सड़क मार्गों पर पूरे कैथोलिक रीति रिवाजों के साथ चर्च के जुलूसों को निकालने की अनुमति दी गई। अब ये मैं क्यों बता रहा हूँ, आप सोच रहे होंगे कि एक ये जो लाइनें हैं ये तो हम पढ़ लेंगे, ये आपको किसी एक बुक में नहीं मिलेंगी। मैंने बहुत सारी बुक से, वेबसाइट से देखकर और जो भी मैंने आज तक बुक्स पढ़ी हैं उन सबका निचोड़ इसमें निकालने का प्रयास किया है। और आजकल जो एग्जाम में प्रश्न आते हैं कि आपको चार वाक्य दे दिए जाते हैं और आपको बताना होता है कि कौन सा गलत है, तो यदि आप इस प्रकार की बातें पढ़ेंगे तो वो प्रश्न आप सही कर पाएंगे। नहीं तो आपको पहले एग्जाम्स में क्वेश्चन आता था सीधा कि जेसुइट मिशन कब आए, मैच कीजिए, इस प्रकार के। आजकल वाक्य देकर और उनमें से सही गलत बताना होता है, इस प्रकार के प्रश्न ज्यादा आते हैं। चर्च के खर्चों और धर्मांतरित लोगों की सहायता के लिए खजाने से नकद सहायता दी गई जहांगीर के समय। जहांगीर का विश्वा व्यवहार है वो इस प्रकार का था कि जेसुइटों को यह भ्रम हो गया कि ये तो ईसाई बनने ही वाला है जल्दी। उसने ओल्ड एवं न्यू टेस्टामेंट, ये जो आप बाइबल देखते हैं, बाइबल के दो भाग हैं, ओल्ड टेस्टामेंट और न्यू टेस्टामेंट। जो पुरानी यहूदी धर्म वाली जो परंपराएं और उनके जो पुस्तक है वो ओल्ड हो गई, कई सारी पुस्तकें हैं ओल्ड और न्यू में भी, और बाद वाला जो हिस्सा है ईसा मसीह के जन्म के बाद वाला वो न्यू टेस्टामेंट हो गया। दोनों को मिलाकर बाइबल बनती है। तथा संतों के जीवन के से लिए गए धार्मिक विषयों के चित्रों के प्रति असाधारण रुचि दिखाई, यानी इस प्रकार की फोटो और उन इस प्रकार के चित्रों के प्रति उसकी बहुत ज्यादा रुचि थी। उसका सिंहासन ईसाई संतों की पेंटिंग से घिरा हुआ था और यह अफवाह फैल गई थी कि जहांगीर ईसाई बन गया है। जहांगीर पुर्तगालियों से मधुर संबंध बनाना चाहता था, परंतु पुर्तगाली उसे ईसाई तो बनाना चाहते थे लेकिन मुगल सत्ता को नजरअंदाज कर रहे थे। यानी उनका मोटिव तो यह था कि इसको ईसाई बना दिया जाए। देखो पुर्तगालियों के दो मोटिव थे, व्यापार करना और लोगों को ईसाई बना, ईसाई धर्म का प्रचार प्रसार करना। तो वो जहांगीर पर डोरे तो डाल रहे थे इसलिए कि उसको और उसके जो दरबार के और उसके परिवार के सदस्य हैं उनको ईसाई बना लिया जाए, लेकिन वो ये नहीं चाहते थे कि मुगलों की सत्ता को वो पूरी तरह स्वीकार कर लें। तो जहांगीर ने 1607 और 1610 में दो मिशन गोवा भेजे, लेकिन पुर्तगालियों ने उसको भाव नहीं दिया। 1613 में पुर्तगालियों ने सूरत में चार शाही जहाजों को पकड़कर लूट लिया। उसके बाद में जहांगीर ने सूरत के मुगल गवर्नर मुकर्रब खां, या इसका नाम आपको मुकारब खान मिलता है, जैसे स्पेक्ट्रम में आपको मुकारब खान नाम मिलेगा, को पुर्तगालियों को दंडित करने का आदेश दिया। सूरत के गवर्नर को पुर्तगालियों को दंडित करने का आदेश दिया जहांगीर ने।
तो मुकर्रब खां ने अंग्रेजी नौसेना के कप्तान डोंटन के सहयोग से पुर्तगालियों को सामुद्रिक युद्ध में पराजित। अब यहाँ समझने वाली बात है कि पुर्तगालियों की बात करते करते अचानक अंग्रेज कैसे आ गए। यह आपको ध्यान रखना है कि हम बात कर रहे हैं अब 1613 के बाद की। तो 1608 में आप सभी जानते हैं हेक्टर नामक जहाज में सवार होकर और कैप्टन हॉकिंस भारत में आ जाता है। तो वो भी इस दौरान आ गया है। इस दौरान डचों ने भी अपनी फैक्ट्री स्थापित कर ली है भारत में। तो डच और अंग्रेज इस दौरान भारत में आ जाते हैं। जहांगीर ने पुर्तगालियों को दी गई सारी व्यापारिक सुविधाएं वापस ले ली। आगरा व लाहौर स्थित उनके गिरजाघर बंद करवा दिए गए। अंततः पुर्तगालियों को जेसुइटों की सहायता से, यानी धार्मिक पादरियों की सहायता से, जो ईसाई पादरी हैं उनकी सहायता से जहांगीर के साथ समझौता करना पड़ा। अब आगे आते हैं शाहजहां। शाहजहां के पुर्तगालियों के साथ संबंध। उसका शुरुआत से ही पुर्तगालियों के साथ थोड़ा सा विपरीत प्रकार का व्यवहार रहा, क्योंकि जब शाहजहां को जहांगीर के खिलाफ विद्रोह के समय जरूरत थी तो पुर्तगालियों ने उसकी मदद नहीं की। जहांगीर के खिलाफ शाहजहां ने विद्रोह किया, उसने पुर्तगालियों से सहायता मांगी, लेकिन पुर्तगालियों ने उसकी सहायता नहीं की। तो शुरुआत से ही संबंध खराब हो गए। शासक जब शाहजहां बना, बादशाह बना, तो उसके बाद में पुर्तगालियों ने उसको नजराना पेश नहीं किया। इसके अलावा मुमताज महल के लिए लाई गई दो दासी कन्याओं की नावों को लूट लिया गया था। यानी सारे ही विपरीत काम चल रहे हैं, तो शाहजहां के साथ लड़ाई तो होनी ही है। अल्फांसो नामक पुर्तगाली व्यापारी द्वारा हुगली स्थित पश्चिम बंगाल में हुगली नामक जो उनकी फैक्ट्री थी, वहां किसी जमीन को लौटाने संबंधी विवाद के कारण बंगाल के सूबेदार को पुर्तगालियों के खिलाफ लड़ाई छेड़ने का मौका मिल गया। और 1632 में, बहुत महत्वपूर्ण डेट है ये, शाहजहां के आदेश पर बंगाल के सूबेदार कासिम खान ने हुगली पर आक्रमण कर उन्हें लूट लिया। तो 1632 में शाहजहां के काल में हुगली पर आक्रमण होता है। उसके बाद में आते हैं औरंगजेब। औरंगजेब के समय में भी पुर्तगाली अराकानी या माग, अराकान कानी है ये एरिया आपको मिलेगा म्यांमार में, जो बंगाल की खाड़ी है उसकी तरफ वाला इलाका, यानी म्यांमार के नक्शे में आप देखेंगे तो पश्चिमी साइड में जो बंगाल की खाड़ी का वाला तक तटीय इलाका है वहां पर आपको अराकान मिलेगा। अराखाइन भी नाम उसका मिलता है। समुद्री डाकुओं के साथ मिलकर बंगाल के तटवर्ती इलाकों में अशांति फैलाते थे पुर्तगाली। तो चटगांव से ढाका तक का क्षेत्र असुरक्षित हो गया था ये सारा। अभी तो तब तो बंगाल का हिस्सा था, अब आप उसको बांग्लादेश बोल सकते हो। बंगाल के गवर्नर शाइस्ता खां ने एक सुदृढ़ जल बेड़े का गठन कर बंगाल की खाड़ी स्थित सोनद्वीप या इसको सैंडद्वीप बोलते हैं पर अधिकार कर लिया। यह समुद्री डाकुओं का प्रमुख केंद्र था। तो इस दौरान भी एक झगड़ा होता है, शाहजहां के दौरान भी एक झगड़ा होता है और जहांगीर के समय भी, भी एक पुर्तगालियों के साथ झगड़ा होता है। कैप्टन हॉकिंस की यात्रा और पुर्तगाली, बीच में थोड़ा सा विवरण हमें अंग्रेजों का करना पड़ेगा, बाकी तो हम अंग्रेजों के बारे में अलग से पढ़ेंगे।
कैप्टन हॉकिंस 1608 में हेक्टर नामक जहाज से सूरत पहुंचा। 1609 में हॉकिंस जहांगीर के दरबार में पहुंच जाता है। पुर्तगालियों ने बहुत कोशिश की उसे रोकने की, लेकिन वो कोशिशें असफल साबित हुई। हॉकिंस तुर्की भाषा का अच्छा जानकार था, हालांकि कहा जाता है कि उसको फारसी भी अच्छी आती थी। तो उसने जहांगीर के साथ सीधा संवाद किया क्योंकि भाषा दोनों की मैच हो गई। जहांगीर ने उसे तीस हजार के वेतन पर 400 का मनसबदार नियुक्त किया और उसे खान की उपाधि दी। दोनों महत्वपूर्ण बातें हैं। पुर्तगालियों के दरबार में आगमन को रोक पाने में असमर्थ, यानी पुर्तगाली भी उस दौरान दरबार में आते रहे और विलियम हॉकिंस ये जानता था, नहीं कैप्टन हॉकिंस ये समझता था कि कैसे न कैसे पुर्तगालियों का प्रभाव है वो दरबार से समाप्त किया जा सके, लेकिन हॉकिंस है वो पुर्तगालियों का प्रभाव समाप्त नहीं कर पाया। पुर्तगालियों का आवागमन जारी रहा। इसके अलावा सूरत के व्यापारियों ने भी उसकी शिकायत की। तो इस सारी बातों से क्षुब्ध होकर और दरबार में अपना घटता हुआ प्रभाव देकर 1611 में उसने मुगल दरबार को छोड़ दिया। अब मैं एक लाइन को बार-बार नहीं पढ़ूंगा क्योंकि कोई ऐसी क्लास तो है नहीं कि आप सीधी कक्षा में बैठे हैं और मैं बार-बार बोल के आपको समझाऊं। यदि आपको नहीं एक बार में याद रहता है आप दोबारा वीडियो देख सकते हैं, तो इसलिए थोड़ा जल्दी वीडियो कंप्लीट हो जाता है। मैं चाहता हूं कि टॉपिक जल्दी खत्म हो, ऐसा नहीं कि मैं आपको बार-बार एक लाइन गाता रहूं और आपको एक घंटा आपका खराब कर दूं। उसके बाद में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं। इबेरियन यूनियन 1580 में पुर्तगाल का स्पेन के साथ शामिल हो जाना। जो इबेरियन पेनिनसुला है, इबेरियन प्रायद्वीप है, आपको मैं साइड में मैप दिखा देता हूं। जो स्पेन और पुर्तगाल वाला इलाका है वो दोनों एक हो जाते हैं, यानी स्पेन का शासक ही पुर्तगाल का शासक हो जाता है। फिलिप सेकंड स्पेन और पुर्तगाल का शासक बन जाता है। 1588 में स्पेनिश अर्माडा की इंग्लैंड से पराजय। जो स्पेनिश बेड़ा था, जहाजी बेड़ा, उसमें लगभग 130 जहाज थे और इंग्लैंड के हाथों उसकी वहां पर पराजय हो जाती है। दोनों बातें महत्वपूर्ण हैं और ये भारत के संदर्भ में भी जुड़ी हुई हैं, आगे आप समझ जाएंगे। सोलह में मराठों ने पुर्तगालियों से सालसेट और बेसिन का द्वीप छीन लिया। ये बीच बीच में महत्वपूर्ण बातें मैं लास्ट में शामिल करता हूं क्योंकि कहानी के दौरान छूट जाती हैं। 1661 में मैरिज ट्रीटी, जो शादी वाली संधि होती है कि पुर्तगाली राजकुमारी कैथरीन के साथ ब्रिटेन के सम्राट चार्ल्स सेकंड का विवाह वाली जो संधि है, जिसके दौरान आप पढ़ते हैं कि दहेज में बंबई का द्वीप है वो दे दिया गया था। तो ये संधि होती है, यह महत्वपूर्ण बात है। देखिए किताबों में आपको विवरण गलत नहीं मिलता है लेकिन आप कंफ्यूज हो जाते हैं। संधि होती है 1661 में, विवाह होता है सोलह में। यह बात आपको ध्यान में रखनी है कि विवाह होगा चार्ल्स द्वितीय का कैथरीन के साथ में, वो बातें संधि में तो आती हैं 1661 में, लेकिन उनकी शादी होती है सोलह में और इसी संधि के तहत पुर्तगालियों ने बंबई का द्वीप है वो इंग्लैंड को दे दिया, चार्ल्स द्वितीय को दे दिया। चार्ल्स द्वितीय ने बाद में वो ईस्ट इंडिया कंपनी को दे दिया। पुर्तगालियों का पतन, ये मुगल बादशाहों के साथ संबंध और कुछ महत्वपूर्ण बातें थी। अब पुर्तगालियों का पतन, बहुत सारे कारण हैं, कुछ महत्वपूर्ण कारण मैं आपके लिए छांट कर लाया हूं। सत्रहवीं शताब्दी के प्रथम दशक में भारत में पुर्तगालियों का साम्राज्य लगभग समाप्त हो गया। अभी कुछ ऐसे स्टूडेंट भी देखते हैं जो इतिहास की शुरुआत ही करते हैं, तो सत्रहवीं शताब्दी का मतलब आप समझेंगे 1601 से 1700 ईस्वी तक।
हालांकि जो बार बार इतिहास पढ़ रहे हैं या प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं वो तो ऐसी बातों को जानते हैं, लेकिन कुछ स्कूल के स्टूडेंट्स भी इस प्रकार की वीडियो देखते हैं, कमेंट भी आए थे, तो उनको मैं शॉर्ट में बता देता हूँ थोड़ी थोड़ी बातें। प्रथम दशक का मतलब शुरुआती दस सालों की बात है। में पुर्तगालियों का साम्राज्य लगभग समाप्त हो गया और इनका स्थान डचों और अंग्रेजों ने ले लिया। लेकिन तीन स्थान गोवा, दमन और दीव में पुर्तगालियों का आधिपत्य बना रहा और 1961 तक बना रहा। यानी भारत की आज़ादी के चौदह वर्षों बाद तक भी यहाँ गोवा, दमन और दीव में पुर्तगाली बने रहे। 1580 में जैसा कि मैंने आपको बताया, पुर्तगाल का स्पेन के राजा के साथ जुड़ जाना घातक सिद्ध हुआ। यानी पुर्तगाल और स्पेन एक ही टेरिटरी बन गए, स्पेन का राजा ही पुर्तगाल का राजा हो गया। तो स्पेन का अरमाडा जब पराजित हुआ, पुर्तगाल का भी साथ में पतन हो गया, यानी पुर्तगाल की शक्ति भी कमजोर हुई। अल्बुकर्क के बाद में जो गवर्नर थे वो उतने योग्य नहीं थे। पुर्तगालियों को अपनी सरकार का पूर्ण सहयोग नहीं मिला, उनके वेतन कम थे, जिसके कारण कर्मचारियों में भ्रष्टाचार आम बात हो गई। अन्य यूरोपीय कंपनियों की तुलना में उनको सरकार से कम सहयोग मिलता था, वेतन भी उनको कम मिलता था। धर्म के मामले में पुर्तगाली असहिष्णु एवं धर्मांध थे। जितनी भी जो यूरोपियन कंपनीज आई यहाँ पर, जो यूरोपीय आए कंट्रीज से, जैसे डच आए, अंग्रेज आए, पुर्तगाली आए और इसके अलावा फ्रांसीसी आए, तो उनमें सब में सबसे ज़्यादा धर्मांध या असहिष्णु, यानी ईसाई धर्म का प्रचार करने का सबसे ज़्यादा ठेका इन्होंने उठा रखा था पुर्तगालियों ने। यानी इनका मोटिव बहुत ज़्यादा ये रहता था कि ईसाई धर्म में दीक्षित किया जाए लोगों को, धर्म का प्रचार प्रसार किया जाए। तो इससे बहुत ज़्यादा इनको नाराजगी झेलनी पड़ी और जबरन धर्म परिवर्तन वाली जो इनकी नीति है वो इनके लिए घातक सिद्ध हुई। उन्होंने अपने व्यापारिक अड्डों का क्षेत्रीय राज्य के रूप में बदलने का प्रयास नहीं किया। फितोरिया शब्द का मतलब मैंने आपको बताया था, व्यापारिक अड्डे, आप पीछे वाली वीडियो भी देख सकते हैं। उन्होंने उनको व्यापार के लिए तो इस्तेमाल किया, लेकिन उन पर अपनी पूरी शक्ति जमाने का ज़्यादा प्रयास नहीं किया, एक क्षेत्रीय राज्य के रूप में बदलने का प्रयास उन्होंने नहीं किया। पुर्तगालियों की डकैती और लूटमार की नीति ने भी उनका नुकसान किया। जैसा मैंने अभी बताया, अराकान वालों से साथ मिलकर भी वो डकैती वगैरह करते थे। ब्राजील की खोज के बाद भारत की ओर उनका ध्यान कम हो गया। पुर्तगाली व्यापारियों पर पुर्तगाली राजा का अधिक नियंत्रण था। जैसे इंग्लैंड वाली जो कंपनी थी वो एक तरह से प्राइवेट लिमिटेड कंपनी थी और अपना ज़्यादातर जो काम है वो कंपनी की जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स होते थे उसके हिसाब से चलता था। उन्हें डचों और अंग्रेजों जैसी ताकतवर व्यापारिक शक्तियों से संघर्ष करना पड़ा। आप देखते हैं कि बाद में डच और अंग्रेज हैं वो महत्वपूर्ण शक्तियों के रूप में भारत में उभर आए। अब इसके बाद में थोड़े से महत्वपूर्ण पॉइंट और बचे हैं। पुर्तगालियों का व्यापार और योगदान। पुर्तगालियों के पास ऐसी कोई वस्तु नहीं थी जिससे वस्तु विनिमय द्वारा व्यापार हो। वस्तु विनिमय का मतलब है आप कोई चीज खरीदते हैं उसके बदले में दूसरी चीज दे देते हैं कोई, क्योंकि जो यूरोप की करेंसी है वो भारत में चलती नहीं थी। हालांकि सोने चांदी और जो कीमती रत्न थे उनका महत्व जरूर था। यानी यूरोप से क्या लाते थे, सोना चांदी और अन्य बहुमूल्य रत्न लाते थे और उसके बदले में भारत से वस्तुएं ले जाते थे। हालांकि यूरोप से भी वो बहुत सारी वस्तुएं लाकर बेचते थे, लेकिन वो इतना नहीं था कि भारत की वस्तुओं के बदले उसका पूरी तरह से वस्तु विनिमय हो चुके। यानी बहुत सारा माल ऐसा होता था, यानी भारत से निर्यात ज्यादा होता था और आयात बहुत कम होता था।
मालाबार और कोंकण तट से सर्वाधिक व्यापार काली मिर्च का हुआ करता था। इसके अलावा मालाबार से अदरक, दालचीनी, हरड़, चंदन, हल्दी, नील इत्यादि निर्यात किए जाते थे। उत्तर पश्चिमी भारत से वो ले जाते थे टाफ्टा, जो एक प्रकार का कपड़ा होता है, चिंट्स, ये भी एक प्रकार का कपड़ा होता है और ये प्रिंट वाला चमकीला सूती कपड़ा होता था, तो ये भी ले जाते थे। जाटामानसी बंगाल से ले जाया जाता था। जाटामानसी का मतलब होता है एक, एक पौधा है और उस पौधे से तीखी महक वाला इत्र बनता है, यानी परफ्यूम बनता है, ये भी वहां से ले जाते थे। पुर्तगाली क्या लाते थे? फ्लैंडर्स बेल्जियम से, बेल्जियम के इलाके फ्लैंडर्स से और जर्मनी तथा इंग्लैंड इत्यादि क्षेत्रों से गुलाब, गुलाब जल, मूंगा, तांबा, पारा, सिंदूर इत्यादि भारत लाते थे। अब पुर्तगालियों का कुछ योगदान है, बहुत सी बातें आप पढ़ते हैं कि उन-, उन्होंने क्या-क्या यहाँ पर लाए, हालांकि कुछ इसमें विवादास्पद पॉइंट्स हैं, जैसे कुछ बातें हैं वो दूसरों के माध्यम से वे पुर्तगालियों ने इंट्रोड्यूस की, तो थोड़ा सा उसमें विवाद है, लेकिन आप पढ़ लीजिए। पुर्तगालियों के माध्यम से भारत में तंबाकू, मूंगफली, आलू, मक्का, पपीता, अमरूद, बादाम, काजू, लीची, चीकू, संतरा, पाइनएप्पल इत्यादि का भारत में प्रवेश हुआ। भारत में प्रिंटिंग, प्रिंटिंग प्रेस की स्थापना का श्रेय भी पुर्तगालियों को ही जाता है। प्रिंटिंग प्रेस की स्थापना भारत में पुर्तगालियों द्वारा 1556 में गोवा में की गई। भारत में गोथिक स्थापत्य कला का आगमन पुर्तगालियों के कारण ही हुआ। ये तिकोने मेहराबों वाली यूरोपीय शैली है, इसकी शुरुआत करते हैं पुर्तगाली भारत के अंदर। तो ये कुछ महत्वपूर्ण बातें थी पुर्तगालियों का व्यापार में योगदान, उनका पतन कैसे होता है, और इसके अलावा बहुत सारे महत्वपूर्ण बिंदु और मुगल जो शासक थे उनके साथ पुर्तगालियों के संबंध किस प्रकार के रहे, इसके बारे में हमने चर्चा की। तो शुरुआत करते हैं डचों के भारत आगमन के बारे में। तो सबसे पहले डचों का आगमन के संबंध में समझने से पहले आपको यह समझना होगा कि डच क्या है। डच यूरोप में एक देश है नीदरलैंड, वहां के निवासियों को डच कहा जाता है और वहां जो लैंग्वेज बोली जाती है भाषा, वो भाषा भी डच है, यानी वहां की जो लैंग्वेज है उसका नाम भी डच है। अब इसके संबंध में आपको एक और नाम मिलता है होलैंड। अब ये होलैंड क्या है, इसका सही नाम होलैंड है या नीदरलैंड है? नाम इसका हमेशा से ही ये मान लीजिए आपकी नीदरलैंड ही था, द किंगडम ऑफ नीदरलैंड हुआ करता था कभी, अब भी द नीदरलैंड से इसका नाम है। होलैंड इसको क्यों कहा जाता है? यहां आपको दो इलाके दिखेंगे, नॉर्थ होलैंड और साउथ होलैंड। जो 12 प्रांत हैं टोटल, इसमें टोटल नीदरलैंड में 12 प्रांत हैं, उन प्रांतों में से दो प्रांत हैं नॉर्थ होलैंड और साउथ होलैंड। जब पुराने समय में नेपोलियन ने यहाँ पर कब्जा किया था और अपने भाई लुइस को 1806 में यहाँ का शासक बनाया था, तो ये किंगडम ऑफ नीदरलैंड्स था। उस दौरान ये जो इलाका है नॉर्थ हॉलैंड और साउथ हॉलैंड, ये मिलकर हॉलैंड हुआ करता था और यहाँ से नीदरलैंड में सबसे ज़्यादा अर्थव्यवस्था में योगदान दिया जाता था। तो बहुत सारे देशों में एक निकनेम के रूप में नीदरलैंड का नाम हॉलैंड चलता था। और पुराने हमने कई मैच देखे हैं हॉकी के, मैंने मेरे खुद को याद है, वहां पर टीम का नाम हॉलैंड लिखा हुआ मिलता था, लेकिन ऑफिशियली इनका नाम नीदरलैंड ही है। तो ये पुराने समय की बात है। और इन शब्दों का मतलब देखें तो हॉलैंड का मतलब है वुडलैंड, वहां पर जंगल थे और लकड़ियां बहुत मिलती थी, इसलिए इनको वुडलैंड कहा जाता था। और नेदर डच में तो है N E D E R और इंग्लिश में आप लिखेंगे N E T H E R. Nether का मतलब होता है निचला। ये जो पश्चिमी तट की ओर निचले इलाके थे, इस पूरे इलाके को नीदरलैंड कहा जाता था। इसमें सिर्फ यही शामिल नहीं था, बेल्जियम भी था, लग्जमबर्ग का भी कुछ इलाका था, जर्मनी का भी कुछ इलाका था। उस सारे इलाके के लिए वो निचली भूमि नीदरलैंड, इसलिए वहाँ का, वहाँ का नाम नीदरलैंड पड़ा हुआ था। और इसमें से ही यहाँ पर जो वनों वाली भूमि थी उसके लिए हॉलैंड शब्द इस्तेमाल किया जाता था। तो ये चक्कर है हॉलैंड और नीदरलैंड का। हॉलैंड इसके जो बारह प्रांत हैं उसमें से दो प्रांत हैं, नॉर्थ हॉलैंड और साउथ हॉलैंड, उन्हीं के लिए शब्द इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन जनवरी और कई स्थानों पर जो निकनेम इनका इस्तेमाल किया जाता था हॉलैंड, वो भी नीदरलैंड ने प्रयास करके जनवरी 2020 से इन्होंने इस नाम को पूरी तरह त्याग दिया है कि नीदरलैंड के लिए हॉलैंड शब्द का इस्तेमाल न किया जाए। इन्होंने पूरी तरह से एक प्रचार अभियान भी चलाया कि नीदरलैंड को अब हॉलैंड न कहा जाए। तो ये तो बात हुई। अब इनके भारत आगमन के संबंध में बात करते हैं। मैंने सोचा कि थोड़ा सा कंफ्यूजन दूर कर देते हैं। अब यहाँ पर एक और बात याद आ गई तो मैं बता ही देता हूँ। जीके का एक क्वेश्चन बनता है, यूथेनेशिया, यदि आपने कभी नाम सुना हो, यूथेनेशिया, इस शब्द का मतलब होता है इच्छा मृत्यु, यानी व्यक्ति अपनी इच्छा से मृत्यु का वर्ण करना चाहे, बहुत ही बीमार परिस्थितियों में, ऐसी परिस्थितियां, कई बार आपने इच्छा मृत्यु के बारे में डिबेट भी सुनी होगी अखबारों में। तो इच्छा मृत्यु को ऑफिशियली सबसे पहले नीदरलैंड ने लागू किया था 2002 में, अनुमति दी थी, इच्छा मृत्यु की अनुमति सबसे पहले नीदरलैंड ने दी थी, लीगलाइज किया था इसको। तो ये एक बात थी वो मेरे को याद आ गई बीच में। अब हम शुरुआत करते हैं सही में जो वीडियो में बनाना चाह रहा था, डचों का भारत आगमन। सत्रहवीं शताब्दी की बात है। नीदरलैंड की राजधानी एम्स्टर्डम यूरोपीय व्यापारिक केंद्र के रूप में जानी जाने लगी और 1609 में एक बैंक की स्थापना होती है, एक्सचेंज बैंक ऑफ नीदरलैंड। ये एम्स्टर्डम में इसकी स्थापना होती है और एशिया से व्यापार करने के लिए बहुत सारी कंपनियों ने दांव पे शुरू कर दिए कि हम ईस्ट इंडीज की ओर व्यापार करना चाहते हैं। पुर्तगालियों के बाद दूसरा नंबर आता है डचों का, जो भारत में आए, लेकिन इनका जो पहला अभियान था वो पहले भारत न पहुंचकर इंडोनेशिया पहुंचा। तो इनका पहला डच अभियान पंद्रह सौ पचानवे छियानवे में Cornelis Houtman, Cornelis de Houtman, English में इस प्रकार है इनका नाम, के नेतृत्व में भारत नहीं सुमात्रा और बेंटम पहुंचा। ये इंडोनेशिया में है द्वीप। इन्होंने जकार्ता, जो इंडोनेशिया की राजधानी है, के खंडरों पर एक महत्वपूर्ण बात यहां पर आती है, बेटेविया नामक नगर बसाया। हालांकि और भी बहुत सारी बातें हैं, लेकिन जो इंपॉर्टेंट है वही मैं शामिल कर रहा हूं। बेटेविया नामक इन्होंने एक नगर बसाया वहां पर। 1602 में हॉलैंड की संसद स्टेट्स जनरल, हॉलैंड की संसद का नाम है स्टेट्स जनरल, द्वारा एक प्रस्ताव पारित करके एक कंपनी बनाई गई। उस कंपनी का डच लैंग्वेज में नाम था Verenigde Oost Indische Company, United East India Company of Netherland कह सकते हैं आप इंग्लिश में इसको। और इसकी स्थापना 1602 में की गई। ये महत्वपूर्ण बात है, आपको याद रखनी है। ये जो हॉलैंड ईस्ट इंडिया कंपनी आप इसको कह सकते हैं एक तरीके से, या नीदरलैंड ईस्ट इंडिया कंपनी कह सकते हैं, इसकी स्थापना 1602 में हुई और 21 वर्षों के लिए इसको व्यापार का अधिकार प्रदान किया गया कि वहां पर व्यापार होगा, आक्रमण होगा, संधियां होंगी, जो भी काम होगा वो ये कंपनी करेगी और इसका संचालन करेगा एक 17 सदस्यीय बोर्ड। 17 सदस्य होंगे उस बोर्ड में और उसके लिए एक विशेष शब्द इस्तेमाल किया जाता था, यदि आपने कहीं पढ़ा हो तो वो शब्द था हिरेन 17। हालांकि ये डच में है और इंग्लिश में मैं अभी आपको बताता हूं। हिरेन 17 ये जो 17 के लिए इस्तेमाल किया जाता है, हिरेन 17 यानी जेंटलमैन 17, 17 सज्जन पुरुष या भद्रजन पुरुष इनको कहा जाता था। 17 जेंटलमैन या जेंटलमैन 17 इनको कहा जाता था। ये एक क्वेश्चन मैंने एक बार पढ़ा था कि 17 भद्रजन या 17 जेंटलमैन है, वो जो 17 सदस्यीय बोर्ड था हॉलैंड वाली कंपनी का, नीदरलैंड वाली कंपनी का, उसके सदस्यों के लिए इस्तेमाल किया जाता था। डच कंपनी की प्रारंभिक पूंजी 65 लाख गिल्डर थी। ये जो डच गिल्डर है ये वहां की मुद्रा है, अब नहीं है, सॉरी, डच गिल्डर ये वहां की मुद्रा थी और ये मुद्रा भी अभी रिसेंटली पिछले कुछ सालों के दौरान ही इसको हटाया गया है। उससे पहले ये ही इसकी मुद्रा हुआ करती थी 2002 तक और उसके बाद में इन्होंने यूरो को अपना लिया है। तो ये डच गिल्डर 2002 तक चले, उसके बाद में नीदरलैंड में यूरो मुद्रा चलनी प्रारंभ हो गई ऑफिशियली। फिर इसके बाद में महत्वपूर्ण बात है कि शुरुआत में इनकी रुचि थी मसालों के व्यापार में, और लेकिन बाद में इनका महत्वपूर्ण व्यापार इन्होंने किया कपड़ों के निर्यात का, और भारतीय कपड़ों के निर्यात को महत्वपूर्ण वस्तु बनाने का श्रेय डचों को ही जाता है। ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि भारतीय कपड़ों को निर्यात की एक महत्वपूर्ण वस्तु बनाने का श्रेय किस यूरोपीय कंपनी को जाता है, तो डच यूरोपियन कंपनी को। तो मसालों में रुचि रखते थे, मसालों का इनका महत्वपूर्ण व्यापार तो इंडोनेशिया से होता था, तो इसलिए इन्होंने मसाला पुंज द्वीप से पुर्तगालियों को खदेड़कर अपना प्रभुत्व स्थापित कर लिया। तो ये कुछ महत्वपूर्ण बातें थी शुरुआत में। अब इनकी बात करते हैं कि भारत में इनकी फैक्ट्रीज कहां स्थापित हुई। सबसे पहले हम बात करते हैं डच फैक्ट्रीज की। पहली इनकी फैक्ट्री आप याद रखेंगे मसूलीपट्टनम में, जिसका अब नाम मछलीपट्टनम है, 1605 ईस्वी में की गई। दूसरी इनकी फैक्ट्री, हालांकि एक और नाम भी आता है, लेकिन वो मैंने काफी रिसर्च किया लेकिन मैं उसकी तह तक नहीं पहुंच पाया, और ज्यादातर बुक्स में यही दे रखा है कि उनकी दूसरी फैक्ट्री पुलिकट में स्थापित की गई, जो कि तमिलनाडु में है, और ये स्थापना हुई 1610 में। और पुलिकट के बारे में महत्वपूर्ण फैक्ट ये है कि डचों की भारत में दूसरी फैक्ट्री पुलिकट जो थी वो उनकी गतिविधियों का प्रमुख केंद्र थी। हालांकि बाद में इनकी गतिविधियों का प्रमुख केंद्र नेगापट्टम या नागापट्टनम बन गया था। और पुलिकट इंपॉर्टेंट इसलिए है कि यहां पर उन्होंने अपने सोने के सिक्के ढाले और उन सोने के सिक्कों को पैगोडा कहा जाता था।
डचों ने सोने के सिक्के कहाँ डाले? अपनी दूसरी फैक्ट्री पुलिकट में, जो कि उनकी गतिविधियों का शुरुआती दौर में प्रमुख केंद्र थी, और उन स्वर्ण सिक्कों को पैगोडा कहा जाता था। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तीसरी फैक्ट्री इनकी सूरत में है। फिर और बहुत सारी फैक्ट्रियां हैं इनकी, बिमलीपट्टम, करिकल। हालांकि अब ये क्रम सही नहीं है, हो सकता है आगे पीछे हो सकता है, लेकिन मैंने जो मुख्य फैक्ट्रीज हैं वो लिखी हैं। बिमलीपट्टनम, जिसको भीमुनीपट्टनम कहा जाता है आंध्र प्रदेश में 1641 में, करिकल में 1645 में, करिकल पुडुचेरी में है, और चिनसुरा जहां पर एक युद्ध भी होगा बाद में अंग्रेजों के साथ इनका, सोलह सौ तिरपन में इनकी फैक्ट्री स्थापित होती है। इसके अलावा अन्य फैक्ट्रियां हैं कासिम बाजार, पटना, बालासोर, नेगापट्टम, कोचीन, और भी बहुत सारी हैं। एक पीपली थी, वो इंपॉर्टेंट क्यों है कि बंगाल में हम महत्वपूर्ण फैक्ट्री यहाँ पर देख रहे हैं चिनसुरा, लेकिन चिनसुरा से पहले भी बंगाल में सबसे पहली फैक्ट्री इनकी पीपली में थी, लेकिन बाद में उस फैक्ट्री को इन्होंने छोड़ दिया था, अबेंडन कर दिया था। बंगाल में अंग्रेजों की तर्ज पर उन्होंने अपनी फैक्ट्री की किलेबंदी शुरू की, यानी फोर्टिफाइड करना शुरू की, और चिनसुरा की फैक्ट्री को उन्होंने फोर्टिफाई किया, यानी किलेबंदी की, और उस किले को कहा गया गुस्ताव फोर्ट। ये उनके एक गवर्नर के नाम पर नाम रखा गया गुस्ताव फोर्ट, या हिंदी में आप इसको सिर्फ गुस्ताव फोर्ट यानी गुस्ताव किला कह सकते हैं। तो ये बात है इनकी फैक्ट्रीज के बारे में। अब उनके व्यापार के बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातें रखें, और यहाँ एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी बनेगा। डच लोगों ने कोचीन रियासत से क्रंगानूर, ये इस प्रकार लिखेंगे आप क्रंगानूर, और आधुनिक इसका नाम है कोडंगलूर, और पुड्डुकड़, अभी इसको पुत्थुकड़ कहा जाता है, और दोनों ही केरला में है। यहां इन दोनों क्षेत्रों के बीच में काली मिर्च का एकाधिकार प्राप्त किया उन्होंने कोचीन की रियासत से। इसके अलावा डच कंपनी ने कासिम बाजार में रेशम की चक्री उद्योग, एक सिल्क रीलिंग यूनिट बनाया। यहां इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है कि भारत में सबसे पहली बार औद्योगिक वेतन भोगी किसके द्वारा रखे गए? तो आप कहेंगे डचों के द्वारा रखे गए। भारत में पहली बार औद्योगिक वेतन भोगी डच कंपनी के द्वारा रखे गए कासिम बाजार की अपनी silk reeling silk reeling unit में, यानी रेशम की चक्री वाली फैक्ट्री में। अब आगे बढ़ते हुए कुछ महत्वपूर्ण बातें बची हैं। बेदरा का युद्ध जो कि हुआ सत्रह सौ उनसठ में, या उसको चिनसुरा का युद्ध कहते हैं, पश्चिम बंगाल में हुआ। और इस युद्ध में अंग्रेज और पुर्तगाल आमने सामने थे। अंग्रेजों की ओर से रॉबर्ट क्लाइव ने नेतृत्व किया और डच इस युद्ध में पराजित हो जाते हैं, यानी अंग्रेज जीत जाएंगे और डच यहां पर हार जाएंगे, और इस तरह से उनकी राजनीतिक शक्ति एक तरह से समाप्त हो गई। हालांकि बाद में 1825 शायद लास्ट में निकलते हैं वो यहां से। अब कुछ दो तीन इंपॉर्टेंट बातें रह गई हैं, क्योंकि डच जो है ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है और इनका थोड़ा ही विवरण है। इसकी तुलना में पुर्तगाली ज्यादा इंपॉर्टेंट है, फ्रांसीसी और भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, और ब्रिटिशर्स तो आप सभी जानते हैं सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। डच फैक्ट्रियों के प्रमुख को फैक्टर कहा जाता था। डचों की व्यापारिक व्यवस्था सहकारिता के सिद्धांत पर काम करती थी, कार्टेल व्यवस्था पर काम करती थी, और ये जो लाभांश है वो बहुत अच्छे तरीके से वितरित करते थे। जो भी निवेश करते थे उनमें लाभांश का वितरण बहुत सही तरीके से था और सहकारिता के सिद्धांत पर वो कंपनी काम करती थी।
इनके लाभांश का पूरा रिकॉर्ड भी उपलब्ध है और लगभग 200 वर्षों में औसतन 18% लाभांश इन्होंने दिया और सबसे ज्यादा लाभ इनको सूरत वाली फैक्ट्री से होता था। तो ये थी कुछ महत्वपूर्ण बातें डचों के बारे में। उम्मीद करता हूं कि आपको ये अच्छा लगा होगा। हालांकि कुछ व्यक्ति ये कह सकते हैं कि आपने कुछ लिखा और पढ़कर सुना दिया, लेकिन यदि आप वास्तव में गौर करेंगे और फिर अपनी पुस्तकों की ओर देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये जानकारियां कितनी महत्वपूर्ण हैं। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए और कमेंट करके बताइए आपको कोई कमी लगती है वो भी बता सकते हैं, आपको कोई अच्छाई लगी है तो भी आप बता सकते हैं। धन्यवाद।